आपका मैं स्वागत करता हूँ। आज हमारे साथ है Dr. Omendra Ratnu जी, जो बाई प्रोफेशन तो डॉक्टर हैं, सर्जन हैं और अच्छे जानकार हैं, और ये इन्हें इतिहास में भी बहुत रुचि है और इतिहास के भी अच्छे जानकार हैं। जैसे ये लोगों का इलाज करते हैं और उन्हें अच्छी स्वस्थ देते हैं, वैसे ही ये हमारे इतिहास को भी जीवित करने में लगे हुए हैं। अपनी संजीवनी बूटी लगाकर उसका लेप करके
बहुत सुंदर उपमा दी आपने।
थैंक यू, थैंक यू, उसे जीवित करने की कोशिश कर रहे हैं। आज हम उनसे मिलेंगे और उनसे जानेंगे इतिहास के बारे में अच्छी बातें, और आपका स्वागत करता हूँ सर।
जय माता जी की हर हर महादेव।
हर हर महादेव सर, कैसे हैं सर आप?
मैं आनंद में हूँ बिल्कुल, और बहुत सुंदर उपमा दी आपने कि मैं बिल्कुल उचित आपने बात कही। जो हमारा साहित्य जिसकी हत्या कर दी गई है इस देश के वामपंथियों, जिहादी इतिहासकारों के द्वारा, इस देश के रोमिला थापरों और इरफान हबीबों ने जो अन्याय किया है हमारे साथ में, और ये सरकारी तंत्र और ये तथाकथित हिंदू नेतृत्व पड़ा पड़ा देखता रहा, और विशेषकर हमारी मार्शल जातियों को, सरदारों को, राजपूतों को, जाटों को, गुर्जरों को, सबको इस तरह से नीचा दिखाया गया है कि कोई लड़ाई नहीं जीते, सब लड़ाई हारे। सफ़ेद झूठ, सफ़ेद झूठों का निर्माण किया गया है। तो उस मरे हुए साहित्य को जीवित करने का प्रयास हम सब एक समाज के रूप में कर रहे हैं। अच्छी उपमा दी आप।
तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि हमारा जो मेवाड़ का जो इतिहास है, सबसे पहले कौन से राजा से इस चालू होता है?
देखो, जो चित्रदुर्ग था, जिसको चित्तौड़ बाद में कहा गया, उसके लिखित रिकॉर्ड्स तो जैन राजाओं तक जाते हैं ईसा पूर्व कालखंड में, लेकिन जिस इतिहास में हमारा लिखित डॉक्यूमेंटेशन हमको मिल जाता है वो मोरी वंश था, लगभग सातवीं शताब्दी में। और उस मोरी वंश के बाद जो गुहलोत हमारे बापा रावल आते हैं और वो मान मोरी राजा को उनकी हत्या करके और उनसे वो राज्य लेते हैं, और पहले उनके सामंत थे वो, और तो जो जिसको आज हम सिसोदिया मेवाड़ परिवार, राज परिवार कहते हैं, उसकी स्थापना लगभग 730 ईस्वी के पास बापा रावल ने की। बापा का बाल काल बहुत कष्ट में बीता था। वे अवंती से अपनी माँ के कलावती के साथ गुजरात से इधर आए थे और सबसे पहले भील राजा मांडलिक ने उनको प्रश्रय दिया था। तो अब देखिए कि नैरेटिव चलता है कि जो हमारे दलित समाज का है, हमारा जो अनुसूचित जाति जनजाति का जो समाज है, ये तो शुरू से वंचित थे। मांडलिक नाम के राजा हैं जो कि बापा रावल एक राजपूत बच्चे को प्रश्रय देते हैं, उसको सहायता करते हैं, उसको शरण देते हैं, उसका पालन पोषण करते हैं, उसको ससम्मान वहाँ रखते हैं। और जीवन भर भीलों का और राजपूतों का ये जो मधुर संबंध था ये चला।
आज तक आज तक अगर मेवाड़ के नए राज परिवार, राज, राजा का अगर राज्याभिषेक होता है तो उसके मस्तक पर टीका भील ही लगाता है। और जो मेवाड़ का इंसिग्निया है, मैं चाहूँगा कि जब आप इसको टेलीकास्ट करें तो इंसिग्निया आप इंटरनेट पर ढूंढ के लगाइएगा। एक तरफ भील खड़े हैं, एक तरफ राजपूत खड़े हैं। ये संबंध था। और सबसे पहले जो राजा इस इस परिवार के माने जा सकते हैं वे बाप्पा रावल थे।
छठी और सातवीं शताब्दी में इस्लाम आता है, हाँ। ठीक है, और मोहम्मद बिन कासिम आके सिंधु की तरफ आके आक्रमण करते हैं और कई जगह कब्जा भी लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ से बप्पा रावल जी आते हैं जो मोहम्मद बिन कासिम को तो भगाते ही हैं और कई मुस्लिम देशों पर भी वह कब्जा कर लेते हैं।
हाँ।
तो उस समय ऐसा, उस समय के इतिहासकार ऐसे लिखते हैं कि बप्पा रावल ने मोहम्मद बिन कासिम को और मुसलमानों को इतना भगाया कि उन्हें छुपने की भी जगह नहीं मिली।
हाँ।
तो इस बात पे कितनी सच्चाई है या हमारे लोग ही ऐसे अफवाह उड़ा रहे हैं?
नहीं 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 नहीं, देखिए, मोहम्मद बिन कासिम के साथ प्रत्यक्ष युद्ध बापा रावल का नहीं हुआ।
हम्म
केवल एक जगह टॉड, कर्नल जेम्स टॉड इसका वर्णन करते हैं, बाकी मुझे कहीं भी ऐसा लिखित और कालखंड के हिसाब से भी देखें तो कासिम 712 में आया था।
हम्म हम्म सात सौ बारह।
712 में उसने राजा दाहिर की हत्या करके और सिंध को हत्या लिया था। और 715 में उसका खुद का जो खलीफा जिसके लिए वो सब किया था, उसी हज्जाज बिन यूसुफ ने कासिम की हत्या भी करवा दी। तो कासिम की कहानी तो 715 में इनके आपस के झगड़ों में ही खत्म हो गई। इसलिए लगता नहीं है कि बापा का प्रत्यक्ष युद्ध हुआ होगा।
नहीं, लेकिन उस समय के इतिहासकार कहाँ पे ऐसे बताते हैं कि उन्होंने आक्रमण किया तो उन्हें
मैं दूसरी बात कर रहा हूँ ना, उसके बाद जुनैद अल मरी नाम का एक हत्यारा आता है अरब से।
हम्म हम्म
कासिम की कहानी समाप्त हो गई, कासिम की तो आपस में ही लड़ रही है।
हाँ।
जुनैद अल मरी साठ हजार अरबों की सेना लेकर आता है और सिंधु को पार करता हुआ राजस्थान में आ जाता है। बाप्पा रावल एक हिंदू कॉन्फेडरेशन बनाते हैं, राजा नागभट्ट इधर ग्वालियर के, इधर गुजरात के राजा जयभट्ट और दक्षिण के पुलकेसी राजा के साथ में, इनके साथ मिलकर एक हिंदू कॉन्फेडरेशन जिनकी संख्या ज़्यादा नहीं है, दस हजार के लगभग है।
गुजरात के दस हजार और थोड़े बहुत।
और जो आज का मंडोवर है, जो जिसको जोधपुर अपन कह सकते हैं मंडोवर है, वहां पर यह युद्ध होता है। अरब इतिहासकार बालाधूरी लिखता है, हमें सर छुपाने की जगह नहीं मिली, वो हाल किया हिंदू सेना ने हमारा।
हाँ।
ये तो कोई हिंदू कोई हेट मॉन्गर नहीं लिख रहा ना, ये कोई बिगट हिंदू बिगट नहीं लिख रहा, तो अरब इतिहासकार कोई कोट कर रहा हूं मैं, आप जाके देख लें, आप इंटरनेट पर सब पड़ा हुआ है।
हाँ, हिंदुओं ने हम्म हम्म
और ये कोई एक युद्ध नहीं, एक पूरा का पूरा कैंपेन थी जिसके अंत में बालाधुरी निराश होकर लिखता है कि हिंदू राजाओं ने, जिसमें मुख्यतः मेवाड़ के राजा थे, रावल बापा रावल, रावल खुमाण, रावल अल्लड़, रावल जैत्र सिंह, वो जैत्र सिंह तो खैर बारहवीं शताब्दी में होते, उधर कश्मीर के ललितादित्य मुक्तापीड़ थे, जयवर्धन थे।
हम्म हम्म बापा
तो इन सब राजाओं के लिए लिख, बड़ी निराशा में लिखता है बालाधुरी, कि भारत में कुफ्र फिर से नाफिज हो गया। भारत इस, हमने जिनको मुसलमान बनाया था वो सब वापस हिंदू बन गए।
हिंदू
और काबा नाम की एक जगह थी सिंध के उस पार, बोले केवल वहां तक इस्लाम समेट के रह गया। बड़ी पीड़ा से लिखता है वो। तो हमारे पुरखों ने, और बाप्पा रावल ईरान तक गए,
कई मुस्लिम देश जीते उन्होंने।
वहां पर जाकर उनको मारा, पकड़ के पराजित किया, उनसे कस्में दिलवाई कि तुम अब भारत की तरफ मुंह नहीं करोगे।
हम्म
अफगानिस्तान में तो ये रिकॉर्ड का मैटर है कि सलीम नाम के राजा को पराजित करके अपने भतीजे को उन्होंने वहां विराजमान किया। टॉड लिखते हैं कि उन्होंने जो आज का खैबर पख्तूनख्वा है, जिसको पख्तूनिस्तान कहते हैं, अब ये जो अफगान जो है सारे ऊपर के जो पाकिस्तानी, ये सारे बापा के संतानें हैं।
हम्म।
कोई सौ से अधिक शादियां की बापा ने वहाँ पर, और इनके जो बच्चे हुए वो नौशेरा पठान कहलाए। नौशेरे पठान आज भी अपने बाप से नहीं, अपनी माँ के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि बापा विवाह करके और उनको सबको गर्भवती करके वापस आ जाते हैं। वो वापस चित्तौड़ में ही आके वो अपना उनका बाद में शासन चलता है लंबा, और बाद में वो लंबा सौ साल तक जीते हैं बापा, और फिर वो उनका वो संन्यास ले लेते हैं, और फिर नागदा नाम के स्थान पर उनका जो है समाधि है, आज भी समाधि है उनकी। तो बापा रावल एक ऐसे राजा थे जो प्रतापी राजा थे, जो जो उसके बाद वहाँ पर आते वक्त उन्होंने सौ सौ किलोमीटर पर राजपूतों की चौकियां स्थापित की थी। पाँच सौ वर्षों तक इस्लामी हत्यारों से देश को सुरक्षित रखा था बापा की दूरदर्शिता ने।
हाँ यही मेरा एक था कि जैसे बप्पा रावल से लेके पृथ्वीराज चौहान तक लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ साल का जो अंतराल था ना, उस साल में या तो मुगलों ने आक्रमण नहीं किया,
हाँ, बहुत सुंदर। हाँ, मुगल नहीं, मुगल तो आए थे सोलहवीं शताब्दी में, मुसलमानों ने।
नहीं नहीं मुस, मतलब इस्लाम मुसलमानों ने या तो उन्होंने आक्रमण नहीं किया या हमारे राजपूत राजाओं ने ऐसा उन्हें आक्रमण करना ही नहीं दिया या घुसने ही नहीं दिया। तो ऐसी कौन सी उन्होंने स्ट्रेटेजी लगाई, ऐसा कौन सा काम किया कि 500 सालों तक उन्होंने देखा ही नहीं या वो आए नहीं? इसका क्या है सच सच सत्य?
भाई आप ये जो पूरी मेवाड़ की श्रृंखला है, इसमें रावल खुमान का अगर आप पढ़ेंगे मेरी पुस्तक में, तो उनका उन्होंने जो कॉन्फेडरेशन आर्मी का इकट्ठा किया, अल मामू नाम का एक हत्यारा अरब से आया, और दो पन्नों में तो जेम्स टॉड वो उनके जो नाम है ना, जो जो घराने आए खुमान के साथ लड़ने के लिए, उनके नाम ही समाप्त नहीं होते हैं।
हम्म।
दो पेजेस में उनके नाम है, वो उनमें से कितने वंश तो मुसलमानों के साथ लड़ते लड़ते लुप्त हो चुके हैं, क्षत्रियों के, राजपूतों के। तो भीषण संघर्ष हुआ, भीषण रक्तरंजित। ललितादित्य मुक्तापीड कश्मीर के थे, उनके लिए तो ये कहा जाता है कि वे पूरी तुर, तुर्कुश सेना जो कहते थे इसको, तुर, तुर, तुरुष्क तुरुष्क सेना संस्कृत में, उसका हमेशा जब हरा के उसका आधा मुंडन करके भेजा करते थे।
ये कौन से समय की बात है?
ये आठवीं शताब्दी की बात है, ललितादित्य मुक्तापीड।
आठवीं शताब्दी।
उसके बाद मेवाड़ से तो लगातार प्रतिकार होता रहा,
लेकिन उन्होंने 500 सालों तक घुसने ही नहीं दिया।
घुसने नहीं दिया। अब अब इसके देखो, अरब इस्लाम जो था, इस्लाम को हमें समझना पड़ेगा, मुख्य तीन धाराएं भारत पर आई, अरब, अफगान और तुर्क, टर्किश।
हम्म हम्म। तक।
मुगल्स टर्क्स थे, इसलिए मुसलमानों को मुगल कहते हैं जेनेरिकली, वो बिल्कुल गलत है, वो भ्रांत धारणा है।
हम्म हम्म।
सबसे पहला हमारे ऊपर हमला हुआ अरब इस्लाम का। अरब इस्लाम भारत में कंक्लूसिवली पराजित हुआ, जिस पर कि एक ब्रिटिश हिस्टोरियन है इयन ऑस्टिन, उनकी टिप्पणी बड़ी मूल, मूल, मूल्यवान है कि वो कहते हैं अगर बापा रावल, रावल खुमाण और महाराणा प्रताप ये तीन राजा नहीं होते तो ये पूरा विश्व इस्लामाइज हो गया होता। सोचें, अगर भारत के राजस्थान के राजपूतों ने मुसलमानों को पराजित नहीं किया होता सतत एक हजार वर्षों तक, तो मुसलमान आपका धर्मांतरण करते।
हाँ, यहाँ तक तो आप
भारत जितनी विशाल भूमि का अगर इस्लामाइजेशन हो जाता, आपके सोना, आपका धन, आपकी टेक्नोलॉजी, आपके संसाधन और आपके नंबर्स,
हाँ,
इन नंबर्स को लेके अगर इस्लाम आगे बढ़ता, कौन रोकता?
कोई नहीं रोकता,
कंबोडिया, थाईलैंड, वियतनाम, ये चीन फीन सब समाप्त हो जाते।
सबको
तो ये एक युग प्रवर्तक घटना थी कि अरबिक इस्लाम भारत में पराजित हुआ, लेकिन ये वामपंथियों को सूट नहीं करता।
तो
ये पराजय की कहानी इस्लामियों को सूट नहीं करती कि यार अपन तो जूते पड़ गए यहाँ पर, अपने क्या हुआ गाजियों का, क्या हुआ, अल्लाह तो बड़ा मेहरबान था ना हम पर, उसका क्या हुआ, उस नैरेटिव का क्या करें। तो इन्होंने उस पर कालिख पोत दी। और हमारे मूर्ख इतिहासकारों ने, हमारे हिंदू देश के जड़ बुद्धि इतिहासकारों ने ऐसा होने दिया। वरना वो जो पत्थर पे इंस्क्रिप्शंस हैं, जो शिलालेख हैं, जो प्रमाण है, जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है, उसको खोद के लाना चाहिए था ना, वो सिद्ध करते।
जी जी।
एक अकेले डॉक्टर रामगोपाल मिश्रा ने इस पर पुस्तक लिखी है, लेकिन कुछ अज्ञात कारणों से उन्होंने भी मेवाड़ के महाराणाओं का उल्लेख नहीं किया है।
हम्म हम्म, उन्होंने हम करेंगे।
तो ठीक है, हम करेंगे।
तो ये जो गज़वाए हिंद जो शब्द है ये कब आया और इसकी जो विचारधारा है ये कब आई, इसकी कोई है आपको लगभग कोई जान?
नहीं, मैंने इस पर रिसर्च नहीं करी है। मैं क्योंकि मैं मुसलमानों में दो अलग अलग मत देखता हूँ जब इस, इस विषय पर मैंने शोध किया। कुछ कहते हैं कि नहीं ये तो बाद में लिखा गया है 200-300 साल, कुछ कहते हैं नहीं साहब इनका जो पैगंबर है वो कह, कहकर गया था। तो मेरी उसमें रुचि नहीं है कि भाई गज़वाए हिंद को पर्टिकुलरली मैं उन, उसका अन्वेषण करूं, बहुत काम है मेरे पास करने को, जो बैठकर मैं गज़वाए हिंद के बारे में क्यों अपना दिमाग ख़राब करूं। मुझे तो मूलतः पता है कि इस्लामी विचारधारा किसी के साथ सह अस्तित्व की बात तो करती नहीं है।
तो
आपको वो उनकी किताब में लिखा हुआ है कि मुशरिक का गर्दन काटनी है, मुशरिक की बेटी की इज्जत लूटनी है, ये तो उनकी पुस्तक में लिखा हुआ है, वो मैंने पढ़ लिया अपनी आंखों से।
हम्म
मुझे चावल की बोरी में से दो ही दाने चाहिए होते हैं कि यार चावल की बोरी, ये बोरी मुझे नहीं खरीदनी। अब उसका मैं बहुत गहन अन्वेषण करूं, उसके ऊपर मैं डिस्कशन करूं, उतना समय भी नहीं है और उतनी ऊर्जा भी नहीं है। शत्रु को पहचान लिया मैंने, मेरा शत्रु बहुत बिल्कुल प्रखर है और मैं कहता हूं कि हम इनके साथ सह अस्तित्व नहीं कर सकते। इन, इनकी ज़िंदगी मुबारक, हमें हमारी ज़िंदगी मुबारक, लेकिन हम इनके साथ सह अस्तित्व नहीं कर सकते। क्यों? कि मैं एक बहुत फंडामेंटल बात बताता हूँ आपको, एक बहुत मूल्यवान बात जो आपके दर्शकों को पता होनी चाहिए, आपको भी पता होनी चाहिए। आप लोग सब युवा हो, मैं अपना जीवन जी चुका हूँ, मेरे को जो करना है मैं करूँगा, लेकिन आप सब लोगों की पूरी ज़िंदगी हंसती खेलती अच्छी प्यारी सी ज़िंदगी आपके सामने पड़ी है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। आप किसी के साथ भी जी सकते हैं, कोई भी रंग का आदमी हो, किसी भी मान्यता का आदमी हो, किसी नस्ल का हो, कैसे भी कपड़े पहनता हो, कैसे भी खाने खाता हो, हम हमें हम मनुष्य बहुत एडेप्टेबल है, हम उसको जी सकते हैं। आप उस आदमी के साथ नहीं जी सकते जिसका मॉरल कंपस आपसे अलग हो, जिसका नैतिक मूल्य ऐसे, मेरा कोट मेरा, आपका कोट आपका, मेरी बहन मेरी, आपकी बहन आपकी।
हम्म बिल्कुल ही।
अब मैं कहूं, मेरे एक किसी भगवान ने मुझे कहा है कि तेरी बहन की इज्जत लूटने का मुझे वहां से अधिकार मिला है, आप मेरे साथ सहअस्तित्व नहीं कर सकते।
हम्म
फिर मुझे मेरे भगवान ने कहा है कि तेरा कोट छीनने का अधिकार है क्योंकि तू उस उस भगवान को नहीं मानता तू, तो उसका मॉरल कंपस आपसे अलग हो गया ना। अब आप नहीं जी सकते उसके साथ में।
बिल्कुल अपोजिट।
क्यों? क्योंकि अगर आप उसके साथ जिएंगे तो कुछ सालों तक जब तक वो अल्पसंख्यक है वो आडंबर करेगा, फिर जब उसके पास नंबर्स होंगे या नंबर्स नहीं भी हो, किसी दिन आप अकेले मिल गए उसको, तो वो आपका उसकी हानि करेगा, क्योंकि उसके बुद्धि में ये सॉफ्टवेयर डाला जा चुका है कि आपको नुकसान पहुंचाना उसके पुण्य का काम है। आपका धर्म आपको सिखा रहा है सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे सन्तु निरामया, सब सुखी हो, सब निरोगी हो।
सब अच्छे हों।
तो ये दो अलग मॉरल कंपस हो गए ना, एक कह रहा है सब सुखी हो, एक कह रहा है केवल मैं और मेरा समाज सुखी हो। इसके लिए मैं दूसरे समाज को दुख भी दूं तो मेरे भगवान की परमिशन है मेरे को। आप ऐसे समाज के साथ केवल परमानेंट भौतिक विभाजन कर सकते हैं, टोटल फिजिकल सेपरेशन। ये हमारा भविष्य में, ये गज़वा हिंद विंद कुछ नहीं है। गज़वा हिंद तभी तक है जब तक हिंदुओं की एक मूर्खता की एक, एक लोग, एक, एक, एक पर्टिकुलर आंकड़ा हिंदुओं का, मूर्ख, मूर्ख हिंदुओं का आपको इनके साथ जीने के लिए कहता है, ये भी एक धर्म है, इनके साथ एडजस्ट करो, इनकी भावनाओं का ध्यान रखो।
हम्म। इनका ध्यान रखो, इनको समझो।
वो तभी The moment एक क्रिटिकल मास कहेगा नहीं, हमें किसी की भावना भावना का ध्यान नहीं रखना भैया, हमें अपनी दाल रोटी कमानी है, उसको अपनी दाल रोटी कमाने दो।
सही है।
सैंतालीस में हो जाता काम, लेकिन वो जब वो एक अलग कहानी है।
तो ये मान सकते हैं जी बप्पा रावल से लेके पृथ्वीराज चौहान तक 500 सालों तक बुरी तरह पीटे, बुरी तरह हारे। उस समय उन्होंने गज़वा हिंद जैसा शब्द और विचारधारा निकाल दी हो कि उन्हें <laughs> ऐसा।
ये सब अभी पिछले सत्तर अस्सी सालों की विकसित विकास, ये जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अंदर जो मदरसे चल रहे हैं वहाँ पर ये नए नए शब्द इस तरह के निकालते रहते हैं।
हम्म
क्योंकि मैं जैसे बता रहा हूँ आपको, तारिक फतेह जैसे लोग तो कहते हैं कि गज़वा हिंद का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है।
हम्म
अब मैंने कहा ना, अब उस पर रिसर्च की जाए, उस पर शोध किया जाए कि वाकई गज़वा हिंद इनके धर्म में है भी कि नहीं है, लेकिन उससे मुझे मतलब नहीं है।
हम्म
जो मूल इनकी पुस्तक है उसमें तो आपको मेरे को मुशरिक कह करके आपकी गर्दन काटने का आदेश दिया हुआ है ना। तो, तो आपके मदरसों में आप तो ये पढ़ा रहे हो अपने बच्चों को कि मुशरिक जहाँ के मिले उसको कत्ल करो। मेरे लिए इतना पर्याप्त है, मेरे लिए इतना पर्याप्त है कि आप मेरे आप आपके साथ ना मुझे बिजनेस करना है, ना मुझे आपके साथ उठना बैठना है।
हाँ। ना कोई
थे था गैर मेमा के राम राम भाई, राम राम, तेरी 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 सोच तुझे मुबारक, मेरी सोच मुझे।
बस रा, राम राम। तो अपने जो इतिहास में जैसे बप्पा रावल से लेके पृथ्वीराज चौहान तक हमारे राजपूतों ने, हमारे लोगों ने, हमारे हिंदुओं ने बिल्कुल एक तरफा जीत ली, एक तरफा उन्होंने करा। लेकिन 500 साल बाद में ऐसी कौन सी आप मुख्य गलती मानते हो कि वो आए और वो छोटा सा वो हमें हरा के गए
कोई गलती थी नहीं, झूठ है कुछ। इस्लाम कभी भारत में नहीं जीता। अगली पुस्तक का शीर्षक है मेरी, दिल्ली सल्तनत नाम का झूठ। कोई सल्तनत नहीं थी भैया,
उस समय?
कोई सल्तनत नहीं, आज तक नहीं थी, कोई मुगल सल्तनत नहीं थी। ये सत्ता के मैनेजर्स थे, ऐसे समझो। आज के सौ साल बाद कोई लिखे अरविंद केजरीवाल भारत का राजा था,
क्योंकि वो दिल्ली पर बैठा इसलिए।
यार
<laughs> हाँ।
क्या औकात है अरविंद केजरीवाल की। लेकिन चूंकि दिल्ली उसके पास थी इसलिए वो हिंदुस्तान का राजा था। ये आपके सामने मैं बता रहा हूं ना, प्रत्यक्ष प्रमाण है।
और उस समय
दिल्ली का पहली बात तो दिल्ली एक शहर के रूप में 1650 में अस्तित्व में आती है, जब शाहजहां दिल्ली दिल्ली को दिल्ली बनाता है। उससे पहले तो सत्ता का केंद्र आगरा था। दिल्ली एक शहर था, एक, एक गैरिसन था, एक छावनी थी जहां पर ये ये इकट्ठा होकर रहते थे मुसलमान। जब इनके खाना पीना कम हो जाता तो ये लूटने निकल जाते थे। अब हिंदू समाज पूरा एक सभ्य समाज था। हमारे जो रूल्स ऑफ एंगेजमेंट थे वॉर के, वो भी इतने विकसित थे। रात को अंधेरा होने के बाद नहीं लड़ेंगे, हिंदू सेना कभी किसी स्त्री बच्चे बूढ़े पर हाथ नहीं चलाएगी, ये, ये पराजित राजा की बच्चियों पर हाथ नहीं डाला जाएगा, जिसको कि 712 में मोहम्मद बिन कासिम ने दाहिर की बच्चियों सूर्या देवी परिमला देवी को भोगदासी बनाकर वो आदमी हज्जाज बिन यूसुफ के पास भेजता है।
हाँ। पीछे से वार नहीं करेंगे।
वही तो क्रोध था बापा के मन में कि ये तो मलेच्छ है, ये तो ये ये कोई ऐसा दुश्मन नहीं है जिसके साथ सभ्यता का व्यवहार किया जाए, इसका बीजनाश आवश्यक है।
हम्म।
ये उस वक्त हमारे पुरखों को समझ थी। तो ये जो सारा का सारा जो अड़खंजा उठता है ये उसी विचारधारा से आता है।
कहा जाता है कि बाबर ने जैसे आक्रमण किया, हिंदुस्तान को जीता और उस पर राज किया, लेकिन उसी समय उसी टाइम के इतिहासकार या खुद बाबर एक जगह लिखता है कि राणा सांगा उस समय के इतने खतरनाक शक्तिशाली और खतरनाक राजा थे जिससे बाबर खुद डरता था। तो इस बात में कितनी सच्चाई है?
आप पुस्तक पढ़ें मेरी, मैंने उसमें ये सिद्ध किया है खानवा की लड़ाई सांगा जीते थे।
नहीं, कई जगह ऐसे पढ़ाया जाता है कि
नहीं नहीं नहीं, आपको शायद पता नहीं है इसका मतलब। फिर खानवा का जो युद्ध था वो निर्णायक युद्ध था।
हम्म हम्म
अब बाबर क्या लिख रहा है, हम क्या लिख रहे हैं, उसमें छोड़ो आप, वो तो वो तो एक एकेडमिक बात है ना। मूल बात क्या है, खानवा की लड़ाई कौन जीता था? दो लाख हिंदू सेना सांगा नेतृत्व करके जाते हैं खानवा पे। उससे पहले बयाना के युद्ध में उनको पराजित करते हैं मुसलमानों को। बाबर के बाबर के सेना नायक खुद लिखते हैं कि इन इनसे भिड़ेंगे कैसे, इनको तो डर ही नहीं लगता, ये मरने से डरते ही नहीं राजपूत। तो 16 फरवरी 1527 को खानवा का युद्ध होता है। किसी लिखित स्रोत में आपको खानवा सांगा की जीत नहीं बताया जाएगा, सांगा की हार बताया जाएगा।
हम्म
मैं भी मानता था। मुझे केवल एक बात खटकती थी कि अगर सांगा हारे थे, सांगा की विष देकर हत्या करवाई बाबर ने तीस दिसंबर तीस जनवरी 1528। ये जो दस महीने का कालखंड निकलता है खानवा के युद्ध में और सांगा की हत्या के बीच में, उस वक्त सांगा कहाँ थे? सांगा उसी एरिया में थे। तो अगर हारे थे तो उस एरिया में कैसे थे, क्या कर रहे थे?
हम्म
और अगर हार गए थे तो बाबर ने पूरे राजस्थान का, पूरे मेवाड़ तक उनका पीछा करके उनको नेस्तनाबूद क्यों नहीं किया? हुमायूं को उसने खानवा का युद्ध होते ही अफगानिस्तान क्यों भेज दिया? अगर वो जीत गया था तो कहीं का गवर्नर बनाता ना।
हम्म
अंतिम बात, मैं खानवा गया, यहाँ से 180 किलोमीटर दूर है खानवा, आपको भी जाना चाहिए, अपना कैमरा लेके जाइए, फोटोग्राफ्स उतार के आइए, वहाँ का वीडियोस उतार के आइए।
बिल्कुल
मैं जब वो जो स्थल है जहाँ से युद्ध लड़ा गया था खानवा पे, एक पहाड़ी है छोटी सी बिल्कुल, वहाँ बहुत सुंदर राजस्थान गवर्नमेंट ने एक स्मारक बना रखा है। मैं क्या देखता हूँ कि 20 या 22 हिंदू छतरियाँ बनी हुई हैं युद्ध क्षेत्र में। खानवा का जो युद्ध क्षेत्र है उसमें 500 वर्ष पुरानी छतरियाँ खड़ी हैं। अगर सांगा हारे थे तो ये हिंदू छतरियाँ किसने बनवाई भैया?
सही है।
मुसलमान तो छतरी बनाते नहीं है।
नहीं नहीं।
इसका मतलब यह है कि इस देश के मक्कार इतिहासकारों में से कोई खानवा जाकर के गया, उसने फिजिकल जाकर के उसने देखा ही नहीं है। फिर मैं जब तथ्यों को एकत्रित करने लगा तो मुझे सिद्ध, मैंने सिद्ध किया है कि खानवा सांगा जीते थे। तो, तो जो मुसलमान राजा यहाँ पर उनकी जो जीत के ढिंढोरे पीटे जाते हैं वो हमेशा इस्लामिक सोर्सेज को कोट करके जीते जाते हैं। तीन प्राइमरी हिंदू सोर्सेज मैंने कोट किए जो कहते हैं कि सांगा खानवा जीते थे, लेकिन इस देश के मक्कार इतिहासकारों ने हिंदू सोर्सेज को तो रेफर ही नहीं किया है।
खत्म कर
जैसे कि इस देश में केवल मुसलमानों का इतिहास है वही प्रामाणिक है।
हाँ समझ रहा हूँ।
आप मेरी बात समझ रहे हैं? तो वो जब सांगा की कहानी, सांगा जितने प्रतापी राजा को भी इन्होंने पराजित दिखा दिया, तो छोटी मोटी राणा लक्ष्य सिंह, महाराणा रायमल, इनकी छोटी मोटी जीतों को तो आसानी से मिटा सकते थे। सिंगोली का युद्ध बाबा महाराजा महाराणा हमीर सिंह सिसोदिया और मोहम्मद बिन तुगलक के बीच युग प्रवर्तक युद्ध था। छह महीने तक कुत्ते की तरह कैद करके रखा मोहम्मद बिन तुगलक को महाराणा हमीर सिंह जी ने। कहीं उल्लेख मिलता है आपको महाराणा हमीर सिंह जी का? इस देश में तुगलक पढ़ाया जाता है, हमीर सिंह का नाम नहीं मिलेगा आपको।
हमीर सिंह का नाम।
फिर तो ये कितनी बड़ी चालबाजी है। तो मैं आपसे ये निवेदन कर रहा हूं कि इस देश के ऊपर जो इस्लामी आक्रमण हुए, इस देश के आत्माविहीन घटिया इतिहासकारों ने उन आक्रमणों को इस देश का इतिहास बना दिया। उनके खिलाफ सफल प्रतिरोध को इतिहास से पोंछ डाला गया, क्योंकि तलवार के बल पर हमारे पुरखों ने इनको यहां नहीं आने दिया। ये नुकसान गत सत्तर वर्षों में हुआ कि चंद इतिहासकारों को चांदी के सिक्कों के आधार पर उनकी निष्ठाएं खरीदी गईं और उनसे झूठा इतिहास लिखवाया गया। इस देश पर इस्लामी राज और इस्लामी आक्रमण पूरा नितांत झूठ, पूरा का पूरा झूठ है और उसका एक ही लक्ष्य है, हिंदुओं को हीन भावना से भरा जाए और जो काम तलवार से नहीं कर पाए वो कलम की ताकत पर हम अर्जित कर लें, इनको हीन भावना से भरकर इनको इस्लामाइज करें। ये प्रोजेक्ट ये है।
एक हमारे बच्चों में, हमारे जैसे किताबों में दोहरी मानसिकता पढ़ाई जाती है। एक तरफ तो अकबर को the great दिखाया जाता है और दूसरी तरफ हमारे महाराणा प्रताप जो है उन्हें आदर्श भी मानते हैं और उन्हें सिखाया भी जाता है, उन्हें हम मानते भी हैं क्योंकि हम राजपूत हैं, आप हो जब हम मानते हैं। लेकिन दूसरी तरफ अकबर the great भी पढ़ाया जाता है। तो इस दोहरी मानसिकता को कैसे ख़त्म करके हम इसको एक तरफ लेके आए, हमारे युवाओं को एक तरफ समझाएं।
पहले तो एकेडमिकली आपको साक्ष्यों के साथ ये सिद्ध करना पड़ेगा कि अकबर एक हत्यारा था, काम वासना से दग्ध हत्यारा था। एक पाँच फुट छः इंच उसकी हाइट थी, इतना बड़ा उसका मस्सा था, वो ऋतिक रोशन जैसा नहीं दिखता था जैसा कि दिखाया जाता है।
हम्म, हम्म, इतना स्मार्ट।
वो जो जोधा अकबर, जोधा अकबर की कहानी पूरी झूठ है, कोई जोधा बाई थी नहीं।
वीर विनोद में जेम्स टॉड, आपको कहीं पे कोई आपको उल्लेख नहीं मिलेगा जोधाबाई का। ये सब पिछले 80-90 साल के अंदर हिंदुओं को नीचा दिखाने के लिए वामपंथियों ने ईजाद करी है सब। हरखूबाई थी एक, और जो पोर्चुगीज दासी थी उसका विवाह कर दिया था जयपुर के राजपूतों ने अपना पिंड छुड़ाने के लिए अकबर से। अकबर मुसलमानों की सल्तनत, अगर मुगलों की सल्तनत भी मानी जाए, वो इतनी पावरफुल थी और वो इतने, इतनी बड़ी उनकी महिमाशाली सल्तनत थी, तो फिर जयपुर के राजपूतों का इस्लामीकरण क्यों नहीं हुआ? कुछ तो कुछ तो शर्तें रखी होंगी ना हमारे पुरखों ने।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
और शर्तें कौन रखता है? जो जो सत्ता में होता है, जो पावर में होता है।
राजा होता है। हम्म।
वरना तो आप गुलाम हो।
जी जी।
गुलाम के पास क्या विकल्प है? ऐसी की तैसी तुम्हारी, तुमको कलमा पढ़ना पड़ेगा, करना पड़ेगा ना।
धर्म धर्म परिवर्तन करना ही पड़ेगा।
ये तथ्य कि आज भी 1400 वर्ष के सतत संघर्ष के बाद भी 100 करोड़ हिंदू इस धरती पर जीवित जीवित हैं, ये पर्याप्त प्रमाण है कि हमारे पुरखों ने एक सफल संघर्ष किया था। रही अकबर की बात, और सब घटनाएं, बहुत सी घटनाएं हैं, जैसे कि पानीपत का जो द्वितीय युद्ध हुआ था, उसके में राजा हेमचंद्र भार्गव को किस तरह से धोखे से मारा गया, उनके पिता, बूढ़े बुजुर्ग पिता को इस्लाम स्वीकार न करने के दंड में किस तरह उनकी गर्दन काटी अकबर ने स्वयं, हिंदू सरों की मीनारें बनाई, और वो पानीपत के म्यूजियम में सब लगी हुई है। मैंने तो कोई अपनी तरफ से तो बना के बोल नहीं रहा हूँ, उनकी फोटोग्राफ्स मेरी बुक में दी हुई है मैंने।
हम्म।
खुद मुसलमान इतिहासकार अल बरूनी, अल बदायूनी और अबुल फजल निज़ामुद्दीन बख्शी, ये तीन इतिहासकार लिखते हैं, 25 फरवरी 1568 के तीसरे साके में चित्तौड़ में चालीस हजार निरपराध हिंदुओं की हत्या अकबर ने करवाई। चालीस हजार निरपराध हिंदुओं के हत्यारे को इस देश में अकबर महान कहकर पढ़ाया जाता है। आप जो कह रहे थे प्रताप के बारे, प्रताप के बारे में हमारी पुस्तकों में कुछ भी अच्छा नहीं लिखा हुआ है।
हम्म।
क्या नैरेटिव है? प्रताप भगोड़े थे,
भगवान।
प्रताप बहुत गर्म दिमाग के थे, सोचते समझते नहीं थे, बस हमला कर देते थे। राजपूतों को, सारे राजपूतों को यही कहकर के बदनाम किया गया ना कि राजपूत तो बिना सोचे समझे लड़ते थे। आप इस पुस्तक में पढ़ेंगे प्रताप कितने दूरदृष्टा थे और कितनी दूर की प्लानिंग करते थे। एक छोटा सा एग्जांपल आपको बताता हूं। हल्दी घाटी के युद्ध के 5 दिन पूर्व मुगल सेना के सेनापति मान सिंह जी मार्ग भटकते कहीं पकड़े जाते हैं, भील पकड़ लेते हैं उनको, और वे संदेश लाते हैं प्रताप के पास में, आप कहें तो मान सिंह की हत्या कर दें।
तब प्रताप कहते हैं नहीं, दो राजपूत कुलों के बीच में मैं अपनी छोटी सी जीत के लिए परमानेंट दुश्मनी नहीं कर सकता। ये तो आज मानसिंह उधर है, कल को जयपुर के राजपूत हो सकता है मेवाड़ के साथ आ जाएं, लेकिन अगर मैंने मानसिंह जी को धोखे से मार डाला तो फिर ये ये दुश्मनी कभी नहीं मिटेगी।
हम्म
आप सोच सकते हैं कितना दूरदृष्टा थे वो। अगर हॉट हेडेड होते तो कहां काट दो, पकड़ लिया, मार दो। चेतक का महिमा मंडन, मैं मुझे चेतक से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप करें, लेकिन इतना महिमा मंडन चेतक का मैं देखता हूं कि प्रताप को गौण करने के लिए किया जाता है।
हम्म
यानी मूल बात यह है कि प्रताप को छोटा बनाना है, इसलिए सारे अड़खंजे वामपंथी करते हैं। घास की रोटी का नैरेटिव चलाया जाता है। मेवाड़ का यशस्वी महाराणा जो पच्चीस हजार की सेना लेकर, वो घास की रोटी, अरे मांस ही खा लेते, मांस रोटी नहीं खाते वो, मांस मांस को बेक करके खा लेते गर्म करके।
हाँ, घास की रोटी खाई।
घास की रोटी का नैरेटिव कविता की दृष्टि से ठीक है, लेकिन हमें नीचे दिखाने के लिए चलाया जाता है वो। कोई ऐसा ऐसी बात नहीं थी। तो प्रताप का जो गौरव है भैया, वो प्रताप के अपने चरित्र के कारण है और हिंदू समाज ने उसको जीवित रखा है। इन वामपंथियों की तमाम प्रयासों के उपरांत जीवित रखा है। लेकिन अब समय आ गया है, एक देश के दो आदर्श नहीं हो सकते।
हाँ, दोहरी मानसिक
अगर प्रताप महान है तो अकबर को कूड़े में फेंक दो, और अगर अकबर महान मानते हो तो प्रताप का उल्लेख करना बंद कर दो तुम्हारी गंदी जबान से।
बंद, सही है। दोहरी मानसिकता क्यों?
ये दोहरे दोहरे मापदंड नहीं चल सकते।
हम्म,
दोहरे मापदंड एक रेसिपी फॉर डिजास्टर है। तो मेरा तो मैं तो कहता हूँ कि जिस दिन मेरे पास थोड़ा सा हमारा एक प्रकल्प चलता है जिसमें अगर पास हमारे पास एक दो करोड़ रुपए अगर समाज हमें देता है तो मैं तो पाँच लाख लोगों हिंदुओं को जंतर मंतर पर इकट्ठा करके सड़कें जाम कर दूंगा कि आप करिकुलम बदलिए।
बिल्कुल बिल्कुल। एक एक तरफा।
आप इस करिकुलम में अगर अकबर को महान करके पढ़ा रहे हैं तब तक हम सड़कें खाली नहीं करेंगे।
जी,
समाज को सड़कों पर आना पड़ेगा।
बिल्कुल आना।
ये नहीं चल सकता, ये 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 व्यभिचार नहीं चल सकता हमारे पुरखों के साथ में। उन्होंने जो त्याग किया है उसके साथ न्याय होना चाहिए।
अब इसी से जुड़ती बात है कि हमारे जो फिल्मी लेखक हैं, टीवी सीरियल हैं, वह जोधा अकबर को दिखाते हैं, उन्हें इतना अच्छा लव स्टोरी, इतना कुछ दिखाते हैं, बिल्कुल प्रेम भरा। तो इससे लव जिहाद को कितना सपोर्ट मिलता है? मेरा तो मानना है कि लव जिहाद को इससे बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है कि जोधा अकबर की ऐसी कहानी दिखाकर हमारी बच्चियों को फंसाया जाता है। तो आपका क्या मानना है कि लव जिहाद के लिए जोधा अकबर भी पूरे जिम्मेदार हैं या नहीं है?
हंड्रेड एंड वन परसेंट जिम्मेदार है। और ये झूठ का बाजार चलता है। जो व्यक्ति इस देश का इस्लामीकरण करने आया था और हमारे पुरखे अपने हिंदू धर्म को बचाते हुए उससे मरे जले, बीस बीस हजार स्त्रियां एक दिन में जल गई भाई, जीवित जल गई।
कोई रुक के पूछेगा तो सही कि यार ये जीवित क्यों जल रही हैं? जरा उंगली जला के तो दिखाओ अपनी। दस दस साल के छोटे बच्चों को अपने शरीर से बांधकर ये हिंदू स्त्रियां जल क्यों रही हैं? कोई बताएगा कि इसलिए जल रही हैं कि उन्हें अपना मरा हुआ शरीर भी मुसलमानों के हाथ में नहीं पड़ने देना था, क्योंकि इनकी मान्यताओं के अनुसार ये मरे हुए शरीर के साथ भी संभोग करते, जिसको नेक्रोफीलिया कहा जाता है। ये कैसे पशु हैं? और हमारे पुरखों ने उस पशुता को पराजित करने के लिए क्या-क्या बलिदान दिए हैं। उस बलिदान की बात तो छोड़ें, उन हत्यारे बलात्कारियों को नॉर्मलाइज करके दिखाने के लिए movies,
TV serial,
TV serials, नाटक वगैरह, ये सारा का सारा इस्लामी जिहादियों ने कैप्चर कर लिया और आपने कैप्चर होने दिया।
तो इस लव जिहाद के लिए ये
नहीं, लव जिहाद तो उसका एक प्रतिफल है। आप एक आम हिंदू, जो मिडिल क्लास हिंदू है, जो भारत में रहता है, जयपुर जैसे शहर में, पुणे में, बॉम्बे में, उससे जाकर बात कर लें आप, वो क्या कहे, हाँ, वो, वो उसके लिए नॉर्मल चीज़ है। वो कहे अकबर महान था, उसको, उसको वो कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि अकबर महान नहीं था।
हम्म, कहते हैं।
अकबर हत्यारा था, कामुक वासना में दग्ध हत्यारा था। मैं जब आगरा का किला देखने गया था तो कुछ पाँच सौ सत्ताईस ऐसे कोई नंबर लिखा हुआ है, इतनी पत्नियां थी उसकी। मैंने कहा यार साल भर में एक बार नंबर भी नहीं आता था किसी का, तीन सौ पैंसठ दिन ही तो होते हैं। पाँच सौ सत्ताईस पत्नियों का मतलब साल में एक बार भी नंबर नहीं आता किसी का, या फिर आंटी कोई ऑर्गीज वर्गीज कर रहे हो तो मुझे नहीं पता। तो ऐसे गंदे आदमी को इस देश का आदर्श बनाया जाता है और हम पढ़े पढ़े देखते हैं। देखो, इसमें एक फेलियर हिंदू लीडरशिप का है। हिंदू, धनवान हिंदुओं ने कब फंडिंग की, कब कहा, अ, हिंदूवादी, अ, प्रोड्यूसर्स को कि आप इस पर, अ, प्रताप पर मूवी बनाइए। इस देश में प्रताप पर एक मूवी नहीं बनी है ढंग की। छत्रपति शिवाजी महाराज पर मराठी में मूवीज बनी है, हिंदी में एक मूवी महाराज छत्रपति शिवाजी महाराज पर मूवी नहीं बनी इस देश में।
हाँ, बनाते भी हैं तो वो वही बनाते हैं वामपंथी, तो वो अपना उसमें भी दिखा।
वो अपना नैरेटिव देते हैं। बाजीराव पेशवा के ऊपर इतनी सुंदर वो बना सकते थे, उनको एक डिबॉच, वो, वो लवर बॉय बना के मरवा दिया।
हम्म,
चालीस युद्ध, जो एक युद्ध भी नहीं हारा, जिनकी वॉर स्ट्रेटजी को ब्रिटिश नेवल एकेडमी में पढ़ाया जाता है, वो युद्ध कौशल बाजीराव पेशवा का बताने का नहीं था, वो बाजीराव मस्तानी से कितना उनका काम वासना का संबंध था, उस पर पूरी मूवी बना दी।
हम्म,
और क्या उस कैरेक्टर को दिखाया इन लोगों ने। और उसी तरह से, आ, महारानी पद्मिनी कोई पद्मावती नहीं थी,
पद-
मैं लिख लिख के थक चुका हूँ। अरे पद्मावती तो मलिक मोहम्मद जायसी नाम के मुसलमान ने एक बैलेड लिखा था ढाई सौ वर्ष महारानी पद्मिनी के होने के बाद। आप और मैं कैसे उसको पद्मावती कह सकते हैं? हमारी पुरखी तो महारानी पद्मिनी थी, जिनके नाम पर हम आज अपनी छाती चौड़ी करके घूमते हैं। नाम ही बदल दिया पद्मावती।
हाँ, पद्मावती।
मूर्ख हिंदुओं ने उसको लेपअप कर लेते हैं, उसको खा लेते हैं, पद्मावती पद्मावती, शुरू हो गए।
और मूवी बहुत चली।
तो होता क्या है कि इसमें जो जो मिसिंग गैप है, मैं जैसे प्रताप पर मूवी बनाने का मेरा संकल्प है, मैं बना रहा हूँ।
हम्म हम्म।
अब 200 करोड़ रुपए चाहिए, अब समाज ही देगा, मेरे पास तो मैं अपने आप को भेज दूँ मार्केट में तो भी दो करोड़ भी खरीदनी नहीं हो।
जी जी। आएँगे बिल्कुल।
तो देखते हैं, आ, कुछ लोगों ने ऑफर किया है, मित्र लोग आ रहे हैं, क्राउड फंडिंग करनी पड़ेगी, जो भी होगा। अब जो जागृति आई है, अब जब तक हम उसको पैसे में ट्रांसलेट नहीं करते हैं कि जागृति से समाज महाराणा प्रताप की मूवी को फंड करने का पैसा दे, तो हम प्रताप पर का सत्य दुनिया के सामने लाएंगे।
हाँ। बिल्कुल।
अब तक तो वामियों जिहादियों का जो इकोसिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है।
स्ट्रॉन्ग है।
जॉर्ज सोरोस सार्वजनिक रूप से कहता है कि मोदी को पराजित करने के लिए मैं दो बिलियन डॉलर्स दे रहा हूं, सार्वजनिक रूप से।
सार्वजनिक।
तो परोक्ष रूप से तो पता नहीं क्या क्या कर रहे होंगे ये लोग। जब वो प्रत्यक्ष रूप से ये कह रहा है
पंद्रह हजार वैसे ही हो गए, पंद्रह हजार करोड़ रुपए हो गए।
पंद्रह हजार करोड़ रुपए किसी दूसरे देश के लोकतांत्रिक तरीके से निर्वाचित प्रधानमंत्री को अपदस्थ करने के लिए सीधा सीधा अराजकता की कॉल है ना, सीधा सीधा एनार्की की कॉल है ये।
हम्म हम्म। वैसे सुपारी।
सुपारी दे दी उसने, वाह बिल्कुल सही कहा, ये तो सुपारी दे दी उसने मोदी जी के नाम की।
सु, सुपारी। हाँ।
और ये नपुंसक हिंदू समाज पड़ा पड़ा देख रहा है।
समझते।
हमारी लीडरशिप कहाँ है? राजपूत समाज की लीडरशिप कहाँ है? क्या कर रही है? कहाँ कहाँ खोए वो भाई? आज राजपूत समाज चार पांच करोड़ का समाज पूरे भारतवर्ष में, फ्रांस की आबादी जितना, हम चाहें तो क्या नहीं कर सकते, लेकिन हमारा हमारे हमारी समस्या हमारा घटिया नेतृत्व है।
हम्म।
हमारा घटिया नेतृत्व जो इतना चार पांच करोड़ राजपूत चाहें तो महाराणा प्रताप पर एक मूवी नहीं बना सकते, दुर्गादास राठौड़ पर मूवी नहीं बन सकती।
बना
हमारे पास नायकों की कमी है। महाराणा हम्मीर सिंह जी पर एक मूवी बननी चाहिए, एक सीरियल बनना चाहिए मेवाड़ के इन यशस्वी राणाओं के ऊपर, ताकि हमारे बच्चों को पता चले हम हम किसकी संतानें हैं। देखते हैं होगा। अब अब जागृति आई है, ये पुस्तक बेस्ट सेलर हो गई है, मुझे आशा नहीं थी, मैंने तो अपनी भड़ास निकालने के लिए लिखी थी पुस्तक, लेकिन समाज ने इसको बहुत प्रेम दिया, बहुत आशीर्वाद मिला।
नहीं बहुत बहुत प्रेम दे
और आप जैसे प्यारे बच्चे भी आकर के इंटरव्यू ले रहे हैं, बातचीत हो रही है, आज समाज में जागृति आ रही है। अब उसको हमें परिवर्तित करना है धन में, वो पावर हमारा मनी पावर में कन्वर्ट हो जाएगा तो फिर हम मूवीज़ भी बनाएंगे।
कि राजा मान सिंह जी है तो उन्हें अभी हमारे राजपूत समाज के लोग भी उन्हें गद्दार कह के बोलते हैं, लेकिन कई हम जो पढ़े लिखे हैं वो नायक भी मानते हैं, एक तरफ गद्दार एक तरफ नायक, तो इसकी क्या सच्चाई है?
देखो, इसका मैं स्वयं भी दोषी हूँ। आज से पाँच वर्ष पूर्व जब तक मैंने पूरा मेवाड़ का इतिहास नहीं पढ़ा था, मैं भी मानसिंह जी को हे दृष्टि से ही देखता था। इसका मैं दोषी हूँ, मैं स्वीकार करता हूँ।
लेकिन मैं आज बिल्कुल उल्टी दिशा में आ गया हूँ कि मान सिंह जी तो कट्टर हिंदू थे और पुस्तक में मैंने इस बात को लिखा, हिंदुओं के रक्षक। उसका प्रमाण मैं देता हूँ आपको। जो हल्दी घाटी का युद्ध है, हिंदुओं की तकलीफ क्या है?
हम्म।
हिंदुओं को कष्ट ये है कि हमारे प्रताप के सामने मान सिंह जी खड़े थे, यही हमारी बाधा है।
हाँ।
हम तो नहीं, हम प्रताप की तरफ है।
हाँ विरोध में हो।
देखो, हम मूलतः हम प्रताप की तरफ है, तो जो प्रताप के सामने वो हमको शत्रु लगेगा।
हाँ। हम्म।
लेकिन अगर हम थोड़ी सी बुद्धि का प्रयोग करें और थोड़ी करुणा से देखें, मान सिंह जी वहाँ किस, किस आधार से खड़े थे? मुसलमानों के साथ समझौता उनके दादा भारमल ने किया था। भारमल का भी परिस्थिति हमको सोचनी पड़ेगी। जब भारमल ने किया था 1530 से 40 के आसपास, तब तक सांगा की हत्या हो चुकी थी।
हम्म।
जब सांगा जीवित थे तो इसी जयपुर के पृथ्वीराज कछावा ने उनके साथ खानवा का युद्ध लड़ा था मुसलमानों के विरोध में। पृथ्वीराज कछावा की हत्या हुई। राजपूत कॉन्फेडरेशन सांगा की हत्या के बाद छिन्न भिन्न हो गया। मेवाड़ के राजघराने में गृहयुद्ध छिड़ गया। वो विक्रमादित्य और वो जो राजा थे वहाँ पर, वो छोटे छोटे बिल्कुल महारानी कर्मावती जो सांगा की विधवा थी, उनका मोह था इतना अंधा अपने बच्चों में, वो सारा वहाँ पर अराजकता चली। फिर वो उदय सिंह जी वो बचा के निकलती है पन्ना धाय, वो एक बड़ा लंबा, उस वक्त मुसलमानों से पंगा लेना ये तो किसी को सूझ ही नहीं रहा था। दूसरा साका हुआ जिसमें पैंतीस हजार हमारे राजपूत मारे गए, बीस हजार स्त्रियां कर्मावती के नेतृत्व में जौहर करती हैं जब बहादुर शाह गुजरात का हमला करता है उनके ऊपर। तो हमारा उस, वो जो कालखंड है सांगा की हत्या के बाद, तो राजपूत कॉन्फेडरेशन पूरा तहस नहस हो चुका था। तो उस गिवन परिस्थिति में भारमल ने मुसलमानों के साथ ये सोचकर समझौता किया, क्योंकि जयपुर के पास मेवाड़ की तरह अरावली की पर्वतमालाएं नहीं हैं जो उनकी सुरक्षा कर सकें, तो तोपें भी नहीं थी हमारे पास।
हम्म।
खानवा के युद्ध में जो सबसे बड़ी हानि हिंदुओं की हुई थी वो तोपों के कारण हुई। हमारे तो घोड़े और हाथी पलट के हमारे ऊपर ही आ पड़े, क्योंकि तोपों का हमें आइडिया ही नहीं था। अब जो हत्यारा समाज होता है वो उनको ईजाद करता रहता है, जो विकसित समाज होता है वो बिल्डिंगें बनाता है, वो कविताएं लिखता है, वो मारने के हथियार क्यों बनाएगा?
हाँ।
लेकिन इनका काम ही ये था। तो जयपुर के पास मुसलमानों के साथ एक अस्थायी समझौते के अलावा कोई विकल्प नहीं था, वरना ये यहाँ पर इस्लामाइजेशन होता। तो फिर मान सिंह जी अपने दादा के वचन से बंधे हुए थे। मेरा मानना है, मैंने सिद्ध भी करने का प्रयास किया है कि हल्दी घाटी के युद्ध में प्रताप जब पूरी तरह से घायल हो चुके थे, चेतक घायल हो चुका था, अगर मान सिंह जी चाहते और उनका दो चार किलोमीटर भी पीछा करते तो प्रताप को हानि पहुंचा सकते थे, लेकिन उन्होंने प्रताप को निकलने दिया। कहीं हृदय में उनके थी कि हाँ प्रताप जीवित रहें।
हम्म।
हल्दी घाटी के पंद्रह के युद्ध के बाद 1578 में मोही का युद्ध होता है। मोही के युद्ध में भाटी राजपूतों के साथ मिलकर प्रताप ने मुजाहिद बेग नाम के मुसलमान के साथ तीन हज़ार मुसलमानों का वध किया।
हम्म हम्म
मुजाहिद बेग गया और उसने सहायता मांगी, उसने हरकारा भेजा मान सिंह जी के पास। बीस मील दूर थे मान सिंह जी। मान सिंह जी हरकार, हरकारे को मरवा दिया और उसकी तरफ पीट करके जंगल की तरफ चले गए। कम से कम आधा दर्जन ऐसे अवसर आते हैं जहां पर मान सिंह जी मेवाड़ की सेना की प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष सहायता करते हैं। प्रताप के मोक्ष के बाद उनके बेटे अमर सिंह जी पर 1605 तक, पांच वर्षों तक मान सिंह जी अटैक नहीं करते, जबकि अकबर उनको बुला के कहता है कि आप सलीम के, उनका जो बेटा जहांगीर था उसके साथ मिलके संघर्ष, सलीम अय्याश था, शराबें पीता था, लड़कीबाजी करता था, मान सिंह जी ने उसको उसी में लगाए रखा। अजमेर से आगे लोग गए नहीं। अमर सिंह जी को समय मिल गया अपनी सेना को सुदृढ़ करने का। जितने घाट मान सिंह जी ने बनाए बनारस के अंदर, जितने मंदिर बनाए, वो कम उपकार है। कहीं भी मुगल सेना को, हिंदू गांवों को, हिंदू प्रजा को परेशान नहीं होने दिया। और मास्टर स्ट्रोक मान सिंह जी का, अफगानिस्तान जाकर मुगलों को और अफगानों को लड़वाना, आप सोच नहीं सकते हैं। अगर अफगान यहाँ आ जाते और मुगलों के साथ संधि कर लेते, इस देश का इस्लामाइजेशन नहीं रुकता था भैया।
हम्म रोक ही नहीं सकता कोई।
दो बड़ी बड़ी ताकतें उनको आपस में लड़वाया। मान सिंह जी केवल सेना नायक थे, हजार एक कछावा राजपूत गए थे, बाकी सब मुगल सेना थी। मारो साले एक दूसरे को। तो मान सिंह जी का तो उपकार मानना पड़ेगा हिंदू समाज को कि उन्होंने बहुत कठिन परिस्थितियों में, बहुत विषम परिस्थितियों में हिंदू धर्म की रक्षा की और प्रताप के प्रति, मेवाड़ के प्रति उनके हृदय में प्रेम था।
ऐसा कदम उठाया।
अंदर से वो मुसलमानों से घृणा करते थे, प्रकट रूप से बोल नहीं सकते थे। और जयपुर के पूरे राजघराने को हम उस डेढ़ सौ वर्ष के कालखंड पर जज करते हैं। हम भूल जाते हैं कि उससे पहले के साढ़े आठ सौ वर्ष के अंदर जयपुर के राजपूत राजपूतों ने किस तरह से, कछावा राजपूतों ने मेवाड़ के राजपूतों के कंधे से कंधा मिलकर मुसलमानों से युद्ध किया। और अंतिम बात, इतना क्लोज प्रॉक्सिमिटी में होने के उपरांत भी मान सिंह जी को तो अकबर अपना बेटा कहता था, जयपुर के राजपूतों ने इस्लाम कभी स्वीकार नहीं किया।
हम्म।
ये कोई छोटी बात नहीं है। आप इस माफिया को नहीं जानते, ये लोग सतत उन पर आप उनको कन्विंस करते रहते थे कि इस्लाम में आ जाओ, इस्लाम में आ जाओ। जयपुर के राजपूतों ने स्पष्ट मना कर दिया।
तो जयपुर के राजपूतों के चरण धोकर उनका चरणामृत पीना चाहिए हमको। ये तीन राजपूत, जयपुर के कछावा, जोधपुर के राठौड़ और मेवाड़ के सिसोदिया, इनमें शिखर पर सिसोदिया है, इसमें कोई संदेह नहीं है, क्योंकि उन्होंने नेतृत्व दिया, उन्होंने ही वो भाले तीर अपनी छाती पर खाए, उन्होंने ही हमारे हिंदू समाज को नेतृत्व दिया।
इसमें कोई
लेकिन राठौड़ों का और कछावों का योगदान भी कम नहीं है, और सबका खींची, परिहार, परमार राजपूत, गौड़ राजपूत, छोटे मोटे जो जितने भी राजघराने थे, शेखावत, सभी ने लड़, सब लड़े। कोई किसी ने राजपूतों ने हमें नीचा नहीं दिखाया और उस यशोगान को हमें बिना संकोच के सब प्रमाण गाना चाहिए।
भामाशाह थे, वो भी बड़े दानवीर थे, लेकिन उसके उनके बारे में ज़्यादा पढ़ाया भी नहीं जाता, ज़्यादा बताया भी नहीं जाता, तो इसके बारे में।
देखो, भामाशाह दानवीर वानवीर नहीं थे, ये फालतू की बातें हैं, क्योंकि भामाशाह एक वॉर जनरल थे। वो ओसवाल जैन, सबसे विलक्षण बात तो ये कि एक जैन व्यक्ति इतना धनी हो तलवार का और युद्ध क्षेत्र में, युद्ध रण क्षेत्र में इतना कौशल रखता हो, वो उनके भाई ताराचंद, ताराचंद तो दोनों हाथों से तलवार चलाते थे।
हम्म।
आप सोचिए, कोई उनके पास किसी वॉर फील्ड में जाता नहीं था, उनके पास दो हाथों से तलवार वाला जाके लड़ेगा कौन, किसको मरना है, और बेचारे बनिए थे।
<laughs> बनिया थे वो। हम्म।
दानवीर इसलिए नहीं कहा जाता कि जो भी धन भामाशाह ने प्रताप को दिया सोलह सौ पंद्रह सौ अस्सी के आसपास, वो मालवा की लूट का धन था, वो स्वयं का अर्जित धन नहीं था। वो धन के मैनेजर तो थे, क्योंकि जैन जैनी संप्रदाय के थे, उनकी अनुवांशिक गुण था कि धन को मैनेज करना उन्हें आता था, लेकिन उनका स्व अर्जित धन नहीं था।
हाँ। हम्म।
वो कोई बिजनेसमैन थोड़ी थे, कोई व्यापार थोड़ी करते थे बेचारे, वो तो जिंदगी भर प्रताप के साइड में खड़े लड़ाई लड़ रहे थे।
हम्म।
तो लड़ने वाले योद्धा के पास धन कहां से आएगा? तो दानवीर हम अपने कह सकते हैं, लेकिन वो योद्धा थे जिन्होंने मालवा के मुगल ठिकानों को, जो कारवां जाते थे उनको लूट लूट कर 1580 में धन लाकर दिया प्रताप को, जिसके आधार पर प्रताप ने विजयदशमी के दिन पंद्रह को दिवेर का अमर युद्ध लड़ा, जिसमें छत्तीस हजार मुसलमानों ने समर्पण किया।
दिवेर।
भगदड़ मच गई मुसलमानों के बीच और पूरा मेवाड़ खाली हो गया। बहलोल खां का घोड़े समेत प्रताप ने वध किया और सलीमा खान सुल्तान, जो कि दिवेर के थाने पर थाना इंचार्ज था, भतीज चाचा था अकबर का, उसका वध किया कुंवर अमर सिंह जी ने। वो एक अपने आप में एक अलग यशोगाथा है। और पंद्रह सौ तिरासी से पंद्रह सौ सत्तानवे जब प्रताप जीवित रहते हैं, दिवेर के युद्ध के बाद अकबर की हिम्मत नहीं हुई कि कभी मेवाड़ पर आकर हमला करे।
मेवाड़। ये आपकी पुस्तक के लिए है कि आपने जो पुस्तक लिखी है, जो महाराणाओं के ऊपर लिखी है मुख्यतः, तो उसी समय के जो हमारे जो ऑडियंस है, हमारी जो है, वो कौन से और राजाओं को मुख्यतः देखें जो उसी टाइम के बराबर हों, उनके बारे में पढ़ना चाहिए।
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने। मेरी ये मेरी ये साधना है, मैं खुला निमंत्रण देता हूँ युवा हिंदुओं को कि आप अपने अपने राज्य में जहाँ जहाँ पर हैं उन पर शोध करिए। उसकी फंडिंग मैं दूंगा, मैं दूंगा पैसा। आप उसको ओरिजिनल रिसर्च करके जो मुसलमानों के साथ हमारे पुरखों ने युद्ध किया उसको डॉक्यूमेंट करिए। ललितादित्य मुक्तापीड़ कश्मीर के, प्रतिहार राजा, मूल राजा गुजरात के, 1178 में इस मोहम्मद गौरी को जूते देकर बाहर निकाला था गुजरात से, जो ग्यारह सौ बानवे में आकर तराई के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज की आंख फोड़कर उनकी हत्या करता है।
हम्म,
किसी को नाम सुना है आपने? ग्यारह सौ अठहत्तर में वो पराजित हुआ था, हमें नाम नहीं पता।
नाम।
गज, महमूद ऑफ गजनी, महमूद ऑफ गजनी को भीमपाल नाम के राजा ने मारा था। वो उसके डर के मारे, वो जब वो सोमनाथ का मंदिर लूट के जा रहा था, सोमनाथ का युद्ध पढ़े आप, पचास हजार हिंदू मारे गए। किस तरह से मुसलमान इतिहासकार उसका वर्णन करते हैं। तो भीमपाल थे। आंध्र में काकतीया, कर्नाटक में गौड़ा, आसाम के अहोम, छत्रसाल, उड़ीसा का नंदवंश, बंगाल के बहुत महिमाशाली राजा, पल्लव, गुजरात के सोलंकी, चोल, चालुक्य, कितने वंश हैं जिनके कहानी हमारे को बतानी चाहिए जो हमारे मेवाड़ के समकक्ष रहे। मैं मानता हूं कि मेवाड़ अगर नहीं होता तो ये देश इस्लामाइज हो गया होता, लेकिन ऐसे भी कालखंड आए जब, जैसे विशेषकर राजा जैत्र सिंह के समय, रावल जैत्र सिंह के समय बारहवीं शताब्दी में जब इल्तुतमिश आता है, एक बार इल्तुतमिश भूताला की लड़ाई में जैत्र सिंह जी को पराजित करता है, नागदा का पूरा नाश करता है वो। एक समय जहां पर एक हजार जैन मंदिर हुआ करते थे, आज वो खंडहर आप देखेंगे तो उस कलाकृति पर आपको विश्वास नहीं होगा, इतनी सुंदर कलाकृतियां, जबकि एक एक घर जलाया, एक एक मंदिर जलाया था इल्तुतमिश ने। फिर गुजरात के राजा जैत्र सिंह जी की सहायता करते हैं और फिर वो इल्तुतमिश को पराजित करते हैं और राजस्थान से बाहर निकालते हैं। तो ये सारे राजाओं का योगदान हमें क्रॉनिकलाइज करना चाहिए, लेकिन उसके लिए फिजिकल साक्ष्य, भौतिक साक्ष्य चाहिए हमको, वो नैरेटिव चाहिए, वो स्टोरी चाहिए। मेरा काम इसलिए सरल था क्योंकि मेवाड़ के इतिहास पर बहुत कुछ लिखा गया है, तो अधिकतर तो मैंने अपनी जो चारण होने के नाते मुझे कहानी सुनाना आता है, तो आर्ट ऑफ स्टोरी टेलिंग, तो मैंने स्टोरी टेलिंग कर दी। मुझे बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं करनी पड़ी क्योंकि टॉड, पंडित हीरचंद ओझा, श्यामल दास जी का वीर विनोद, Rajendra Shankar Bhatt, professor L P Mathur, doctor K C Gupta, बड़े विलक्षण लोगों ने उस पर ऑलरेडी काम कर रखा था। मुझे सिर्फ उसको मैनेज करके
मैनेज।
सही दिशा।
क्रॉनिकलाइज टाइमलाइन कि बापा रावल से लेकर राज सिंह जी तक इस्लामी आक्रमण को रोकने में इन्होंने क्या भूमिका निभाई उसको, एंड उसको इसीलिए मैंने उस बुक को मॉडर्न में कॉन्टेक्चुअलाइज भी किया और आधी बुक मेरी इस पर है कि राजपूतों को किस तरह से नीचा दिखाने का प्रयास किया
कई कट्टरपंथी तो यहाँ तक दावा करते हैं, कई यूट्यूब पर वीडियो भी बना रखे हैं कि जो रक्षाबंधन वाली प्रथा है जो उन्होंने ही चालू करी है, कई जगह हैं। तो आपने सुना होगा कि उस समय के बहादुर शाह ने आक्रमण किया तो रानी कर्णावती ने राखी भेजी, हुमायूं ने सहायता की, फिर उसे बचाया, फिर रक्षाबंधन शुरुआत हुई।
गया। कौन सी बुक कहती है कि सहायता की, जरा बता दें।
तो नहीं, ये ऐसे वीडियो बनाते हैं तो इसमें कितनी सच्चाई आप मानते हैं?
झूठ, सफेद झूठ। कर्णावती ने कभी कोई चिट्ठी नहीं लिखी, कोई राखी वाखी नहीं भेजी। जो राजपूत अपना शील बचाने के लिए जीवित जल रहे थे, जौहर कर रहे थे, वो उनको भाई मानेंगे? तो तर्क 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 संगत लगती है क्या बात आप?
तर्क, तर्क शक्ति की भी तो जरूरत।
फिर अगर हम उसको प्रमाण की बात करें तो श्यामल दास में ये लेटर कोटेड है। बहादुर शाह ने लेटर लिखा हुमायूं को। मेवाड़ के कुछ सामंत गए कि इनको आपस में लड़ा देते हैं और इसको अपन चुग्गा डालते हैं कि भाई हुमायूं को कि भाई मेवाड़ आप ले लेना, लेकिन बहादुर शाह से हमारी रक्षा कर दो। कुछ सामंत गए थे, हुमायूं चला। हुमायूं खुद कोई बहुत प्रबल योद्धा नहीं था, हुमायूं की कोई ज़्यादा औकात थी नहीं, वो तो स्ट्रगल में था ना। वो तो असली जो मुगल राज्य की स्थापना तो अकबर ने की है पंद्रह सौ छप्पन द्वितीय बैटल ऑफ पानीपत, राजा हेमचंद्र भार्गव की हत्या करके।
हाँ, उस समय हम्म,
तो वो जैसी भी सेना लेकर के आता है ग्वालियर में, उसको लेटर मिलता है बहादुर शाह का। वो लेटर कोटेड है श्यामल दास जी के द्वारा, मैं जिहाद पर हूँ, बहादुर शाह लिख रहा है हुमायूं को, मैं जिहाद पर हूँ, मैं काफिरों को मारने निकला हूँ, तुम अगर काफिरों की तरफ से लड़ोगे तो अल्लाह को क्या मुंह दिखाओगे। अगर मान भी लें कि कर्णावती ने राखी भेजी थी तो आया तो नहीं हुमायूं।
हम्म, पहुंचे नहीं के
हाँ, और इस लेटर का क्या है कि मैं जिहाद पर हूं। तो ये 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 सब चालबाजियां, देखो एक षड्यंत्र है हत्यारे बलात्कारियों के समूह को हमारे जैसा दिखाने का। जस्ट because उनका शरीर हमारे जैसा है, सॉफ्टवेयर बिल्कुल अलग है और कोई कोई भाईचारा नहीं है, हम भाई हैं, भाई वो हैं, चारा हम हैं।
भाईचारा दिखाने के लिए चारा।
हाँ। और अब वो समय आ गया है कि इस ब्लफ को कॉल किया जाए और हिंदू मठाधीश, हिंदू धर्माचार्य, हिंदू आश्रमों में बैठे हिंदू कथावाचकों को सत्य बोलना पड़ेगा, नहीं तो इनकी दुकानें हम बंद करवाएंगे। आप, आप हिंदू बच्चियों के शील पर, हिंदू बच्चों के गर्दनों की उनकी चिताओं पर अपनी रोटियां नहीं सेक सकते। अब नहीं, अब नहीं चलेगा ये, बहुत हो गया। अब चौदह सौ वर्ष हमारे पुरखों ने बहुत यातनाएं झेल ली, बहुत पीड़ा झेल ली, हमारे हिस्से की पीड़ा हम झेल चुके। Will Durant कहता है आठ करोड़ हिंदुओं का वध किया है मुसलमानों ने, आठ करोड़।
अनजिए जीवन आपके जैसे मेरे जैसे लोग थे, उनको उस समय उनको भी अपने बच्चे बहुत प्यारे होंगे, उनको भी अपनी माएँ अपनी पत्नी से प्रेम होगा, उनको भी एक जीवन जीने की लालसा होगी।
और
उन अनजिए जीवनों का हिसाब एक ट्रुथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बैठना चाहिए। सार्वजनिक रूप से इन हत्यारों को माफी मांगनी चाहिए। उल्टा ये हम पर कहते हैं कि हमने उपकार किया, आप लोगों को इंसान बनाया आकर के। ठीक है, देखते हैं।
पहली बात तो पद्मावत मूवी एक झूठ है, लेकिन उसमें जो जौहर वाली जो बात है, तो उस समय जो हमारी रानियाँ इतनी हिम्मत करके जौहर करती थी, उनके अंदर इतनी शक्ति किस मानसिकता से आती थी और मतलब वह दुश्मन की कौन सी मानसिकता को लेके मतलब उनको वह सोचते थे कि हाँ हमें जौहर करना ही पड़ेगा, क्योंकि वह मानसिकता भी तो ज़रूरी है ना। तो वो कौन सी सोच थी, कौन सी हिम्मत थी उनके पीछे?
दो बातें हैं ना, एक तो जो मुसलमान आते थे यहाँ पर वो मृत शरीर के साथ संभोग करते थे, क्योंकि इनके धर्म में वो अलाउड है। ये बात हमारे पुरखों को पता थी, आज की हिंदू स्त्रियों को नहीं पता है। इस तथाकथित कम्युनिकेशन रेवोल्यूशन में जब इंफॉर्मेशन एक अंगूठे पर अवेलेबल है, आज की हिंदू स्त्रियां कहेंगे नहीं नहीं ऐसे थोड़ी हो सकता है, ऐसे थोड़ी हो सकता है, बकवास करती हैं।
हम्म हम्म। समझने की कोशिश ही नहीं करते।
नहीं समझना इसलिए नहीं चाहती हैं क्योंकि बुद्धि जो है वो बॉलीवुड और उस टीवी सीरियल ने भरमा के रखी हुई है, और माँ बाप भी नहीं सिखाते ना। बच्चे का पहला कोचिंग तो माँ बाप करते हैं। जब माँ बाप धीमी हैं, जब माँ बाप सेक्युलर हैं, जब माँ बाप झूठे हैं, जब माँ बाप आत्माविहीन हैं, तो बच्चा तो आत्माविहीन होगा ही। इसमें किसका बच्चे का क्या कसूर दोष है इसमें? तो हमारे पुरखों को एक बात पता थी कि ये मर्द शरीर से संभोग करेंगे। अब उसका देखो मनोवैज्ञानिक इंपैक्ट पड़ता है ना। आप सोचो, एक क्षण के लिए सोचो, अगर किसी बड़े सामंत की पत्नी या हमारी महारानी पद्मिनी का भी मृत शरीर भी मेवाड़ के आ, आ, जो मार्ग हैं या बड़े शहर हैं वहाँ पर मुसलमान उनके साथ संभोग कर रहे हैं, तो हिंदू जनता का आत्मविश्वास टूट जाता, मर जाते लोग जीते जी।
बड़े
लेकिन अपने आप को राख बनाकर उन्होंने अपने पतियों को, अपने पुरुषों को, अपने भाइयों को तो उस बोध से मुक्त कर ही दिया कि अब आपको हमारी चिंता करने की जरूरत नहीं, हम तो मर गए, हम तो राख हो गए, हमारे मरे शरीर भी मुसलमान को नहीं मिलेंगे, अब आराम से जाकर युद्ध करो आप। तो खुल के युद्ध करते थे हमारे हिंदू नायक उस वक्त। तभी तो धर्म बचा भैया, अंत तो गत्वा तो धर्म बचा लिया ना, उतना बड़ा त्याग देके हिंदू बच गए ना।
हम्म। आज
कैसे बचे? उस अमुक दिन जरूर मारे गए, लेकिन धर्म का जो तत्व था, तो इन लोगों को ये पता था कि कोई तत्व ऐसा है जो जीवन से भी मूल्यवान है, और वो तत्व है स्वतंत्रता, वो तत्व है हिंदू धर्म।
धर्म को बचाना।
धर्म बचाना और अपना स्वतंत्रता, वो जीवन से मूल्यवान है, फिर जन्म ले लेंगे।
आज
एक परिवार के रूप में सब मर जाते थे, बच्चे बच्चियां। आप हमारे पुरखों ने कोई कम कष्ट उठाया है,
ये शक्ति उनके बहुत ज़्यादा काम।
तो वो तत्व, उस तत्व के प्रति इतनी निष्ठा, अंग्रेजी में जिसे फिडेलिटी कहते हैं, वो फिडेलिटी आज यहाँ चावल की बोरी पे लोग अपना धर्म बदल रहे हैं, और वो वो लोग अलग थे, अब ये लोग अलग हैं।
हम्म। पढ़ाया जाता है कि मुगलों ने राज किया, मुगलों ने हिंदुस्तान को राज किया, पूरा मुगलों ने ही सब कुछ किया, लेकिन आज अगर इसको इस्लामिक देश बन जाना चाहिए था, इस्लाम कबूल कर लेना चाहिए था, सौ करोड़ हिंदू कहाँ से आए, हिंदू राष्ट्र कहाँ से आए, यदि यहाँ पे सबने राज ही किया तो मतलब इसके पीछे क्या मानसिकता है कि मतलब
हाँ। हाँ, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मानसिकता ये है कि जो मैंने आपको निवेदन किया था, इस्लामी हत्यारे जो चीज़ तलवार पर हासिल नहीं कर पाए, वो हिंदू इतिहासकारों, हिंदू तथाकथित स्वघोषित बुद्धिजीवियों की निष्ठाएं खरीद के और करने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने पूरा इतिहास आपका उसका उसका वध कर दिया है। कोई इस्लामी सल्तनत नहीं थी इस देश के ऊपर भाई, ये देश ही नहीं था। छोटे छोटे रजवाड़े थे, पाँच सौ छत्तीस, ये भारत देश राइट, ठीक है, मेवाड़ था, ढूंढाड़ था, मारवाड़ था, गुजरात था, राइट, मालवा था, ये सब।
राजस्थान तो राजपुताना था, हाँ, मेवाड़ था, हाँ, मारवाड़ था,
तो ये जो रक्तरंजित संघर्ष हिंदुओं ने किया, इसके ऊपर पानी फेरने का ये कुत्सित प्रयास, जिसमें नेहरू की नीचता और इस देश का पहला शिक्षा मंत्री एक मदरसा छाप,
मतलब ये आज़ादी के बाद में हुआ है जो
ये स्वतंत्र, ये गत सत्तर वर्षों का नुकसान, ये गत सत्तर अस्सी सालों में हुआ है। इन मलेच्छों ने इस झूठ का निर्माण किया और पांच जो शिक्षा मंत्री इस देश के थे वो मुसलमान थे। उन्होंने झूठ लिखा भारत का इतिहास, झूठ, बिल्कुल सफ़ेद झूठ। मैं इसलिए चुनौती देता हूं कि आप इस पुस्तक को मुझे आकर के काउंटर करें, आए खुला डिस्कशन करें ना, राम पुनियानी आए जरा देखें, बताएं कि कौन क्या सत्य था जो ये इस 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 इन हत्यारे माफियाओं को जस्टिफाई करने में लगे हुए हैं। और सफ़ेद झूठ के आधार पर ये पूरा इतिहास लिखा गया। इस देश के रोमिला थापर और इरफान हबीबों को मेरी चुनौती है खुली, आए बात करें सार्वजनिक रूप से, तो पता चलेगा कि सत्ता के मैनेजर्स थे। आ, कोई भी राज्य होता है, वहाँ जो बड़ा राजा होता है वो तो उसका राजकुमार बन के वो राजा बन जाता है। जो दूसरा जो छोटा बेटा होता है वो उसकी ग्रज होती है, उसकी अपनी कोई पीड़ा होती है, तो उसको इस्तेमाल करने पहुंच जाते थे।
हम ये काम करते नहीं थे। तो वो वो सारा का सारा एक जो वेब है, अ वेब ऑफ लाइज, झूठों का पूरा का पूरा एक जाल वो बनाया गया है और उसको तोड़ने का समय आ गया है। इंटरनेट महादेव का भेजा हुआ वरदान है जिसके आधार पर हम इस झूठ को तोड़ेंगे।
एक हमारे बच्चों को स्कूलों में यह भी पढ़ाया जाता है कि जो शाहजहाँ का जो शासनकाल था, जो शाहजहाँ ने उस समय अपने शासनकाल में बहुत सारी भव्य इमारतें बनाई, बहुत सारा निर्माण किया, उसे इतिहास में स्वर्ण काल कहा जाता है कि मतलब वास्तुकला का स्वर्ण काल, गोल्डन पीरियड ऑफ आर्किटेक्चर, ये पढ़ाया जाता है हमारे बच्चों को। तो जैसे ताजमहल हुआ, इन चीज़ों को पढ़ाया, इसमें कितनी सच्चाई मानते हो आप?
अगर हजार वर्ष के कालखंड में मुसलमानों ने तीन बिल्डिंगें बनाई इस भारत में, ताजमहल, लाल किला और कुतुब मीनार,
खत्म।
जिन पर तीनों पर हिंदू दावेदारी है कि ये हिंदुओं ने बनाई थी, पर चलिए आर्गुमेंट से हम मान लेते हैं कि इन्होंने बनाई। एक अकेले महाराणा कुंभा ने चालीस वर्ष के कालखंड में बत्तीस दुर्ग बनाए मेवाड़ में और विजय स्तंभ का निर्माण किया। और अगर शाहजहां इतने ही कला प्रेमी थे तो इन्होंने वहाँ टर्की में जहाँ से आए थे वहाँ क्यों नहीं बना लिए ताजमहल?
भारत के अलावा कोई दूसरी जगह
इनको झक मारने के लिए भारत ही क्यों मिला आकर के बनाने के लिए? बट झूठ है ना, देखो पूरे एक हजार वर्ष के युद्ध में तीन बिल्डिंगें बनाई हैं आपने। क्या आर्ट एंड लिटरेचर, क्या ट्रेड रूट्स थे, क्या इकोनॉमिक बेनिफिट्स दिए आपने समाज को? इस्लामी राज्य इस देश के अंदर केवल हत्याओं और बलात्कारों का एक पूरा का पूरा तांडव है, जिसको will Durant क्रॉनिकलाइज कर चुका है। अगर जिसको जानना है उसका सत्य, वो will Durant को पढ़ ले, पता लग जाएगा उसको। तो कोई ये सब ताजमहल फाजमहल सब झूठ बनाने के तरीके हैं, क्योंकि अगर एक राजा की स्थापत्य कला में रुचि हो तो जो संसाधन उसके पास है उससे वो, वो बीसियों ताजमहल बना सकता था, कहीं और भी किले बनाए होते, कुछ और तो बनाया होता ना। लेकिन जब आपकी दृष्टि केवल और केवल अपने जो नीचे जो बेचारे अबोध हिंदू फंस गए उनको लूटने की हो, तो आप बस लूटोगे। और एक एम ए खान है, उन्होंने किताब लिखी है इस्लामिक जिहाद अ स्टोरी ऑफ कन्वर्जन्स, बहुत अच्छी सुंदर पुस्तक है, मैं पढ़ रहा हूँ इन दिनों। वो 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 बाकायदा डॉक्यूमेंट करते हैं कि कितना अरब रुपया यहाँ से बगदाद और वहाँ भेजा गया लूट लूट कर।
इनकी कोई रुचि नहीं थी यहाँ पर के हिंदुओं को यहाँ पर कोई समृद्धि लाई जाए। इन्होंने कभी इस देश को अपना नहीं माना।
लूटने गया,
लूट, लुटेरे थे, लुटेरे आए और हमारे पुरखों ने इनको जूत मारे।
लूटा बहुत।
अब लेकिन प्रॉब्लम ये होती है ना कि एक आदमी जो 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 लुटेरा हो, समुदाय होता है, उसमें सौ में से आप नब्बे भी मार दो। जो जैसे एक टेररिस्ट था ना, उसने एक बहुत बढ़िया बात कही थी अभी अमेरिका का जो नाइन इलेवन हुआ था उसके संदर्भ में कि तुमको तो हर बार सफल होना है। वो अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को कह रहा है वो अमेरिका की, कौन?
हम्म हम्म।
इस्लामी टेररिस्ट। तुमको हर बार सफल होना है, हमें केवल एक बार सफल होना है।
हाँ। <laughs>
तो हम निन्यानवे जो हिंदू सफल हुए, जिनके कारण आज हम सौ करोड़ हिंदू हैं, वो उनकी बात नहीं करते। जो एक बार असफल हुए उसकी कहानी बन जाती है।
उनकी बात बहुत। अभी अभी मैं खुद लाल किला गया था आगरा के, तो वहाँ के जो गाइड होते हैं तो उन्होंने कहा कि आपको गाइड चाहिए। मैं कहा मुझे तो नहीं चाहिए, फिर भी मैंने उन्हें बोला कि ठीक है बताइए। तो वह जो चालू करते हैं तो मुगलों से ही चालू करते हैं, लेकिन मैं कहा कि यदि आपको चालू करना है तो आप राजपूतों के इतिहास से क्यों नहीं चालू करते?
चाहिए डायनेस्टी, लाल किला तो बनाया अनंगपाल ने था।
आनंदपाल ने बनाया था, कम से कम आपको चालू, हाँ उसका मेरा पीछा छुड़ाना मुश्किल हो गया उसके।
अनंगपाल तोमर।
अरे मैं आ, कम से कम अब मुगलों ने,
नहीं नहीं, वो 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 गाइड नहीं है, दो कौड़ी के लोग हैं, वो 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 सड़क छाप टाइप लोग हैं, उनको कोई गाइड फाइड नहीं है।
हाँ अब मतलब मैं कि तुम्हारा मैं कि अब अब कोई मुगल तो राज थोड़ी कर रहे हैं, कम से कम आप अपना इतिहास लेके चलो, अपना सब कुछ बताओ उनको, बोलो तो सही, लेकिन वह उसका पीछा छुड़ाना मुश्किल हो गया।
भाई आपकी यूनिवर्सिटियों में जब ये झूठ पढ़ाया जा रहा है तो एक बेचारे गाइड से आप क्या अपेक्षा कर रहे हैं?
हम्म वो भी बात सही है।
<laughs> वो तो बेचारा दाल रोटी कमाने के लिए वहाँ उसको जो चार बातें बता दी, वो बेचारा तोते की तरह रटता वो पहुंच जाता है।
अब I S I P S वाली जो पढ़ाई होती है उनमें भी यही पढ़ाया जाता है।
आप, आपकी यूनिवर्सिटीज़ के ऊपर कब्जा जिहादियों का है, और ये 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 कांग्रेस की कमीनगी है, उनका, इनके पाप हैं जो हमारे सर पे चढ़ के बोल रहे हैं। नेहरू और गांधी के पाप हैं जो जिनको हम भुगत रहे हैं आज।
अभी अभी आपने यदि खबर सुनी होगी कि अफ़गानिस्तान में तालिबान जो सरकार आई है उन्होंने महिलाओं का जो शिक्षा है उस पर बंद करवा दी, उसकी पढ़ाई पर रोक लगवा दी, विश्वविद्यालय में पढ़ाई वहाँ पे महिलाएं नहीं कर सकती है। अमेरिका ने भी कुछ उस पर कहा है, मतलब विरोध किया है, और भी देश ने विरोध किया है। तो मतलब हमारे जो हिंदुस्तान के लोग इस बात को क्यों नहीं समझते कि तालिबान में महिलाओं की पढ़ाई तक तक रोक है। पहले पहले बाहर में मतलब बाहर घूमना, मॉल में जाना, वो तो पहले ही प्रतिबंध कर दिया था, अब शिक्षा पर भी प्रतिबंध कर दिया। तो इन चीज़ों को आप कैसे देखते हैं और हमारे लोग क्यों नहीं समझते इस बातों को?
लोग इसलिए नहीं समझते हैं क्योंकि हर आदमी मूलतः स्वभाव से स्टेटस कोइस्ट होता है। आपको लाख दो लाख रुपए की नौकरी है, आप आपकी ईएमआई चुका रहे हो, आपके बच्चे स्कूल में पढ़ रहे हैं, आपके माँ बाप का इलाज हो रहा है, आपको और क्या चाहिए? तीन थ्री बी एच के है, रूम है, आपकी बढ़िया सी गाड़ी है, एयर कंडीशन। आप चाहते हो कि वो स्टेटस को बना रहे। जीवन लेकिन संघर्ष का नाम है। देवासुर संग्राम शाश्वत है, न कभी रुका था न कभी रुकेगा।
ये जो कन्फर्मेशन, जो नॉर्मलसी बायस है, उसका परिणाम है कि हिंदू सत्य के प्रति पीठ मोड़कर पहचाने, और उसका बड़ा दोषी जो है वो हिंदू लीडरशिप है। हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप, हमारी आध्यात्मिक लीडरशिप, हमारे साधु संत क्या बकवासें करते हैं, एकम सत विप्रम बहुधा वदंती। लेकिन इसका उत्तर भी जो तालिबानी मानसिकता वो खुद ही देगी।
हाँ, तो वो, वो
इसलिए मैं बहुत प्रसन्न हूं। मैं चाहता हूं कि ये असली जो इस्लाम का असली जो चेहरा है वो, वो प्रकट हो।
तो वहाँ पे उनसे
वो, वो, वो मतलब एक बस अगर इस देश के हिंदुओं में और इस देश की सरकार को अकल हो तो इस समय आपको न पाकिस्तान और न अफगानिस्तान कोई सहायता ना करें इनकी, आप इनको इनके हाल पर छोड़ दें।
हम्म।
ये जानवरों की तरह एक दूसरे को नोच नोच कर खाएंगे। लेकिन वैश्विक समुदाय मूर्खों का टोला है, वो करोड़ों अरबों डॉलर की एड वहां डाल रहा है। अरे भाई देखो तो सही कि वो अपने स्वयं की स्त्रियों के साथ क्या व्यवहार कर रहे हैं, और वो, वो उसको सत्य मानते हैं अपने, अपने मूल जो धार्मिक विचारधारा है उसके हिसाब से। आप बीच में चौधरी बने हुए घूमते रहो, आपको क्या पड़ी है? ये असलियत है जो वो कर रहे हैं। म्यूजिक बैंड है वहां पर,
हम्म। मॉल में जाए,
कोई पढ़ ले जो इनका धार्मिक स्वीकृति कहाँ मिलती है। बच्चियों को पढ़ाना बैंड है, वो बैन कर दिया, बहुत बढ़िया, होने दो। तब देखो अपनी, आप ऐसा समाज चाहते हो भारत में, जरूर सपोर्ट करो जिहाद को, जरूर गंगा जमुना तहजीब की पींगे बजाओ। और अगर सनातन हिंदू समाज चाहते हो तो हिंदुओं की सहायता करो, हम जैसे हिंदुओं का साथ दो, बात खत्म। दो ही, दो ही विकल्प हैं। लेकिन वो जो कन्फर्मेशन बायस, जो नॉर्मलसी बायस है हिंदुओं का, वो हमारा रोग है, और वो उसके लिए एक आम हिंदू को मैं दोषी नहीं ठहराता हूँ। उसका दोष हमारी लीडरशिप पर है, हमारे कथावाचकों पर।
क्योंकि लीडरशिप जिस नाम से आई थी उसी नाम को वो बोलती जा रही है।
सॉरी,
जिस नाम से लीडरशिप आई सत्ता में, उसी चीज को बोलती जा रही है वो,
सत्ता का इतना नहीं है संजय जितना, जितना कि समाज, समाज की जो लीडरशिप है।
समाज की लीडरशिप।
भाई, भाई मैं तो छोटी सी बात बोलता हूँ ना, मैं अपने आप को आधा राजपूत समझता हूँ, तो मैं तो अपने लोगों से कहता हूँ कि तुम, तुमने क्या मुंह में गुड़ दे रखा था क्या जो प्रताप को नीचा दिखाते रहे और तुम कुछ नहीं कर पाए, जाम कर देते सड़कें। आपके करिकुलम में दिवेर का युद्ध पिछली बीजेपी सरकार डालकर गई थी, इस गवर्नमेंट ने आते ही हटा दिया।
हम्म।
क्या राजपूत मर गए सब? क्या इस देश में राजपूत लीडरशिप नहीं बची? कांग्रेस में राजपूत नहीं है? दाना पानी उठा दो उनका भाई।
कि अगर आप प्रताप को महिमा मंडन रोकते हो, प्रताप को नीचा दिखाने को, हमारा आपसे कोई लेने देना नहीं है। मेरी बात समझ रहे हैं?
हम्म हम्म।
समाज के करने के काम आप राज्य व्यवस्था पर नहीं छोड़ सकते। अकबर को एक कामुक हत्यारा सिद्ध करवाना, मनवाना समाज का काम है। अगर सरकार नहीं मानती है और वो शो ऑफ स्ट्रेंथ ही चाहती है, चलिए जयपुर दिल्ली हाईवे जाम करते हैं एक दिन, तब तक नहीं उठेंगे जब तक करिकुलम चेंज नहीं होगा। शाहीन बाग बिठाए थे ना सिटीजनशिप अमेंडमेंट के खिलाफ, तो, तो दो कौड़ी के लोग बिठा सकते हैं, तो आपको क्या आप लेकिन, लेकिन आपको वो इकतीस तारीख की ईएमआई है, ईएमआई चुकानी है ना, तो फिर या तो ईएमआई चुका लो या अपना धर्म बचा लो, दोनों नहीं हो सकती, दोनों नहीं हो सकती।
हम्म हम्म। सीएम कदम तो उठाने सीरियस होना पड़ेगा।
सीरियस नहीं, लीडरशिप को अपने एजेंडा को क्लियर करना पड़ेगा कि आपका एजेंडा है क्या। आप यहाँ पर समाज का कुछ हित करने आए हो या आप यहाँ अपनी रोटियाँ सेकने आए हो। चार पांच करोड़ समाज को आपने टुल्लू बना रखा है। कितना अंतर्मुखी हो गए राजपूत। आज
भीड़ भीड़ दिखानी हो जब तो बुला लेते हैं।
बुला लेते हैं, लेकिन कोई आर्थिक इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट का कोई प्लान नहीं है।
<laughs> वो थोड़ी समय के लिए।
मैं तो इकोनॉमिक तो चलो बाद में आता है ना, अभी तो आपने अपने पुरखों के इतिहास को मिट जाने दिया। ये तो दोषी तो अपन खुद है ना भाई। मैं सबसे पहले तो चारणों को, मेरे को तो दोषी मानता हूँ। हम क्या झक मार रहे थे सत्तर साल में जब ये हो रहा था, हमने पुस्तकें क्यों नहीं लिखी, हमने काउंटर क्यों नहीं किया, हम सड़कों पे क्यों नहीं आए? ये वाली बात है। समाज के करने के काम समाज करेगा।
समाज
राज्य, राज्य, राज्य की व्यवस्थाएँ होती हैं। देखो, राज्य की जो मशीनरी होती है ना, वो एक वो जड़वत होती है, उसका कोई ना हृदय होता है ना उसकी बुद्धि होती है, वो एक मशीन है। हृदय और बुद्धि केवल समाज के पास होती है।
समाज को जागरूक होके
समाज को करना पड़ेगा, करना जागरूक तो है अपन। अब मिसिंग लिंक है, एक जगह हमें अपना पैसा इकट्ठा करना पड़ेगा, उस पैसे का उपयोग हमारे पुरखों के खोए हुए इतिहास को पुनर्जागृत करने में पड़ा करना पड़ेगा। बाकी ये काम जिहादी खुद ही कर देंगे।
वो तो कर ही रहे हैं।
हाँ,
एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि मुगलों ने, मुगल आए और फिर अंग्रेज आए, तो इन दोनों ने शोषण किया, हमारी संस्कृति को मिटाया। तो ज़्यादा शोषण, ज़्यादा संस्कृति को मिटाने में आप किसका योगदान, मतलब
मैं तो अंग्रेजों ने हमारी संस्कृति मिटाई ऐसा मानता नहीं हूँ। मेरी पुस्तक का आधार जेम्स टॉड की लिखी हुई पुस्तक है, वो अंग्रेज था। जो उस आदमी ने शोध किया है, बेचारा अंग्रेज, उसको तो हिंदी भी नहीं आती, संस्कृत भी नहीं आती थी, क्या पढ़ी थी उसको, और जो भाषा उसने लिखी है, आपके आंसू नहीं रुकेंगे भैया अगर आप उनकी टॉड की भाषा पढ़ लो जो उसने राजपूतों के लिए लिखा है।
मतलब मतलब जो इतिहास को जो बचाया है, कुछ अंग्रेजों का भी योगदान है।
फिर आपके मंदिर तोड़े,
हम्म।
आपका जबरन धर्मांतरण किया, उल्टा आपको रेलवेज दी, कॉलेजेस दिए, पोस्टल सिस्टम दिया, सिविल सर्विसेज दी। अंग्रेज बहुत उदार कौम थी भैया। हमारे ऊपर हजार वर्ष के आक्रमण के बाद हिंदू चेतना पर जो अंधेरा छाया हुआ था, सन्यासी रिवोल्ट हुआ था अठारहवीं शताब्दी में, उसमें जब सन्यासी हार गए तो जो उनके जो मुख्य नेता थे, वो मैंने कहा बंकिम चंद्र की किसी पुस्तक में पढ़ा है या कि किसी कहीं मैंने सुनी है ये बात, इसका प्रमाण मुझे मिले तो आपको मिले तो मुझे दीजिएगा। तो वो जो सन्यासियों के जो जो उनका नेतृत्व कर रहे थे, उनकी आंख में आंसू आए और माँ के सामने गए। उन्होंने बोला हम तो सत्य पर थे माँ, हम तो स्वतंत्रता का युद्ध लड़ रहे थे और हम हार गए। तब माँ ने उनको दर्शन देकर ऐसा कहा, बताया कि इनका आना, अंग्रेजों का आना हिंदू समाज के लिए शुभंकर होगा, इसलिए तुमने युद्ध किया, तुमने अपना क्षत्रिय, तुमने अपना धर्म निभाया, वो ठीक है, लेकिन जो लार्जर कैनवस है उसमें अंग्रेजों का भारत पर आना इतनी बुरी घटना नहीं। मैं तो कम से कम अंग्रेजों को इतना बुरा नहीं मानता हूँ। आप आप नाजीज को देखिए ना, अगर जर्मन आते यहाँ पर पता चल जाता आपको, ये चाइनीज आते तो आपको पता लग जाता।
जितना मुगलों ने। हम्म।
और जो मुसलमानों ने किया आपके साथ में, अंग्रेजों ने आपको फिर भी बचा, उनसे रक्षा की।
हाँ ये भी।
वो कास्ट सिस्टम का जो उन्होंने दुरुपयोग किया, वो आप जो आपका ब्राह्मण जड़वत था, आपकी जो मस्तिष्क था वो पैरालाइज पड़ा था, आपका जो राजपूत था वो शराबों में चला गया, वो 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 जड़ वो वो अंतर्मुखी हो गया कि नहीं यार मेरे को क्या मतलब, मुझे तो प्रशंसा नहीं मिल रही। अरे प्रश...
और अंग्रेज पैसा वैसा तो देते ही थे।
नहीं, पैसा देने के देखो वो वो बनिए थे, अंग्रेज आए थे यहाँ बिजनेस करने, उन्होंने बिजनेस किया, आपका शोषण किया, चंद हजार।
हम्म। हम्म। वो तो आज भी अगर जिसके पास वो जो शोषण वो आज भी कर ही रहे।
वो आज भी जो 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 जूज आज वो दुनिया पे राज कर रहे हैं कि साठ लाख जूज, आप होंगे सौ करोड़।
नहीं नहीं अंग्रेजों के बाद आज अपन यहाँ पे भी देख लो चाहे वो तो वो थोड़ी सी बस वो है कि अंग्रेज की जगह अब खुद मतलब अपना ही समाज हो गया राज करने वाला।
वही ब्राउन साहिब्स, ब्राउन साहिब्स।
सो आ, शोषण शोषण तो अभी भी हो ही रहा है।
शोषण तो देखिए, जो तगड़ा है ना वो कमजोर का शोषण करेगा, इसका कोई जाति पाति से कोई लेना देना नहीं होता है ताकत का।
ताकत ताकत हमेशा कमजोर का शोषण करेगा ही।
लेकिन हम हिंदू केवल गीता के आधार पर जो धर्म की स्थापना है, जब तक समाज में धर्म स्थापित होता रहेगा वो शोषण बहुत मिनिमम लेवल पे रहेगा, केओस नहीं होगा, अराजकता नहीं होगी। वरना यहाँ बड़ा भाई छोटे भाई का शोषण करता है, वो तो ह्यूमन नेचर है ना, ह्यूमन नेचर से तो आप कैसे लड़िएगा।
हम्म
लेकिन अंडर the circumstances ना आपके धर्म को हानि पहुंचाई, ना आपके मंदिर तोड़े, आपकी इंस्टीट्यूशंस को प्रोटेक्ट किया, एक जस्टिस सिस्टम दिया। और मैंने कहा ना, अंग्रेज एक उदार कौम थे, अगर कोई और डच या कोई ये पोर्चुगीज ने कितना, आप देखिए जो जो छोटे से गोवा के अंदर जो हालत हिंदुओं की की पोर्चुगीज ने, कितने निशंस हत्याएं की,
अभी भी केरल की तरफ तो अभी भी चल ही रहा है।
चल ही रहा है। और गोरों, आज आज आप गोरों के आ, कितने हिंदू जाकर बस गए इंग्लैंड के अंदर, आज आपका प्राइम मिनिस्टर तक उन्होंने बना दिया। तो एक उदार कौम है तो बना दिया ना।
हम्म हम्म
ये समझना पड़ेगा कि वैश्विक पटल पर एक, एक ग्लोबल सिनेरियो में अंग्रेज कहे जाते हैं विलन, लेकिन वो इतने बड़े विलन है नहीं।
एज कंपैरिजन <laughs> आज देश का जो हिंदू है जो बटा हुआ है, सब जातियों में बटे हुए हैं, आपस में लड़ रहे हैं, तो आज के युवाओं को हम ऐसा कौन सा मैसेज दें, दें जो एकजुट होकर सनातन धर्म को वह आगे बढ़ें? वैसे युवा अब हो रहे हैं, फिर भी आप
इस देश की जो जातिगत नेतृत्व है वो सब कॉकरोच हैं, ये समझ लें।
उनके लीडर।
चोर उचक्के हैं, जातियों का नेतृत्व कर रहे हैं। क्योंकि जाति का नेतृत्व मैं समझता हूं कि होना चाहिए, क्योंकि हमारी तो एक एक जाति पाँच पाँच आठ आठ दस दस करोड़ की, ब्राह्मणों की जनसंख्या दस करोड़ है। एक फ्रांस मतलब स्पेन के से भी ज़्यादा जनसंख्या तो ब्राह्मणों की इस देश में। लेकिन क्या ब्राह्मण एकजुट है? क्या ब्राह्मण अपने लव जिहाद की बच्चियों को बचा पाते हैं? क्या ब्राह्मण बच्चे की हत्या होती है तो उसका प्रतिकार होता है? क्या ब्राह्मण समाज अपने ब्राह्मण समाज की आर्थिक उन्नति कर पा रहा है? अगर वो आठ करोड़ भी इकट्ठा हो जाए, उसका एक इकोनॉमिक प्लान है मेरे पास, हर जाति अपनी इकोनॉमिक प्लान से चले तो हम सनातन हिंदू धर्म के वटवृक्ष के नीचे हम सब फल फूल सकती हैं। लेकिन हमारा कास्ट नेतृत्व तो जाकर के मुसलमानों से अलायंस कर लेता है और अपनी जात के लोगों के हित को बेच देता है। मेरे को नाम लेने की जरूरत नहीं है कितने जो यूपी और बिहार में हो रहा है।
हम्म हम्म हाँ हाँ भाईचारा।
और एक प्रकट मैं आपको एक बात बताता हूं, जो मेरा जो संगठन है निमित्तकम के नाम से हम लोग चलाते हैं, हम लोग पाकिस्तान से विस्थापित हिंदुओं के साथ गत दस वर्षों से काम कर रहे हैं।
हम्म हम्म
सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जब आया था तो उसका सबसे अधिक विरोध कांग्रेसियों ने तो किया ही था, जिहादियों ने, इस देश की दलित लीडरशिप ने किया।
हाँ खुल के गया।
कांग्रेस पाकिस्तान से आने वाले नब्बे प्रतिशत शरणार्थी दलित समाज के हैं। मेघवाल, भील, कोली, बड़ाई, किस मुंह से इस देश की दलित लीडरशिप ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट का विरोध किया?
हम्म
इनका गिरबान पकड़ के कोई इनसे पूछे कि आप क्या चाहते हो एक करोड़ जो हिंदू जो फंसा हुआ है दलित पाकिस्तान में वो मर जाए?
दुनिया में हिंदुओं का एक ही तो देश है।
नहीं नहीं, ये इशू नहीं है। इशू ये है कि जो पाकिस्तान से निकालने के लिए मोदी जी ने और अमित शाह ने सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट बनाया था, उसका विरोध इस देश की दलित लीडरशिप ने किया, जबकि सीएए के बेनिफिशियरीज नब्बे प्रतिशत दलित लोग हैं। तो ये कौन सी कास्ट लीडरशिप है यार जो अपने कास्ट का हित ही नहीं देखती?
ये चोर उचक्के हैं सब जगह पर। जैसे जैसे युवाओं में जागृति आएगी वैसे वैसे इन उचक्कों को उनकी सीटों से उतार उतार कर नए स्पष्टवादी, सत्यनिष्ठ, हिंदू धर्म के प्रति समर्पित कास्ट लीडरशिप खड़ी होगी। एक तुलना देता हूं आपको। एक पानी का जहाज है जिसमें हम जो क्रूज शिप होते हैं ना, जिसके अंदर की बड़े बड़े शिप, जिसके अंदर की रूम्स होते हैं अलग अलग कैटेगरी के, और खूब भोग विलास और मजे और शाम को पार्टियां शार्टियां डांस और ये वो होती हैं।
हम्म हम्म बड़े बड़े। बिल्डिंग के हिसाब से।
हिंदू जातियों का आपस में लड़ना ऐसा है कि वो रूम विथ अ व्यू के लिए कि एक अच्छी कैटेगरी का रूम मिल जाए, वो नहीं मिलेगा तो हम जहाज को डुबो देंगे।
हम्म।
हैं? आप लड़ो यार, रूम के लिए लड़ो आप, within the confines of the constitution, सभ्यता के दायरे में रहकर आपको जो अपने अधिकारों की लड़ाई लड़नी है। मैं तो हर जाति का पुरजोर समर्थक हूं। मूलतः मेरी सिंपैथी दलित समाज के साथ है। मैं वाल्मीकि समाज के साथ, खटीक समाज के साथ काम करता हूं। मेरा मूल, मैं तो कहता ही अपने आप को वाल्मीकि हूं कि भाई मैं तो हूं ही वाल्मीकि, कर्म से तो वाल्मीकि हूं मैं, शूद्र का काम करता हूं, मुझे कोई उसमें संकोच नहीं है कहने में। आप अपनी जाति को ऊंचा करने के लिए आपको रूम विथ अ व्यू मिल जाए, इसके लिए आप उस जहाज को डुबोने की तैयारी करें। आप हिंदू धर्म को गाली देना शुरू कर देते हैं। अनगिनत चारणों के राजपूतों के मैसेज आते हैं, हम क्षत्रिय हैं, हम हिंदू नहीं हैं।
हाँ।
हैं?
दो।
तो इस, इस, इस नैरेटिव का मैं क्या करूं? ये, ये प्रॉब्लम है। सनातन हिंदू धर्म वो क्रूज शिप है जिसपे अगर अपन रूम विथ अ व्यू के लिए नहीं लड़ें, जो प्रतिभाशाली हो उसको रूम विथ अ व्यू मिले, जो उससे कम प्रतिभाशाली हो उस चीज को स्वीकार करे कि परमात्मा ने मुझे इस यहां रखा है, वो रहे अपना एंजॉय करे, खाने को तो उसको भी मिलेगा, पार्टी में उसको भी न्योता आएगा।
हम्म।
और जो कालांतर में पिछले सौ दो सौ वर्षों में दलित समाज के साथ हमने कुछ गलतियां हुई हैं, भूल हुई हैं, उसको हाथ जोड़कर हम उससे क्षमा मांगकर उनको अपने साथ अंगीकार करें।
हम्म बहुत बहुत।
तो जातियों का जो संघर्ष है वो, वो एक कृत्रिम संघर्ष है, वो उसका कोई आधार नहीं है। भारत मां की छाती में इतना दूध है कि सबको पिला सकती है,
हाँ वैसे भी पूरी दुनिया के हर
कोई आवश्यकता नहीं है आपस में लड़ने की। मिल बैठकर बातचीत करके उसको सुलझा लो, लेकिन कम से कम जिहाद को तो निमंत्रण मत दो।
वो आजकल जय भीम जय भीम वाला भी वो चल रहा है।
वो बदमाशी है ना, क्योंकि जो, जो जय मीम और जय भीम, मीम भीम का जो कॉम्बिनेशन है, बाबा साहब अंबेडकर मेरे लिए तो भगवान कृष्ण के बाद वो पूजनीय है, क्योंकि वो एकमात्र आदमी थे जिन्होंने कहा था कि इस देश का विभाजन पूरा करो, टोटल एक्सचेंज ऑफ पॉपुलेशन करो। और वो नेहरू और इन लोगों ने उनको, उनका करियर खत्म कर दिया।
बाबा साहब के विचार पढ़े आप, तो वो, वो तो महापुरुष थे, उनको सार्वजनिक रूप में हमें अपना नेता मानना चाहिए।
बहुत गहरे विचार।
वो मेरे भी नेता हैं वो, तो उसके ऊपर एक दलित समाज का एकाधिकार कैसे हो सकता है?
मानते ही हैं।
बाबा साहब तो मेरे नेता थे, आज होते तो मैं उनके चरण पकड़ के उनसे सीखता। तो the issue is, जातियों का जो संघर्ष है वो एक कृत्रिम संघर्ष हम पर थोपा गया है, वो है नहीं कहीं। समाज एक है।
लेकिन आप इसको कैसे देखते हैं कि वह कहते हैं कि हम किसी की भी जय नहीं बोलते, लेकिन जय भीम जय भीम बोलते हैं, तो इसकी क्या है?
आपकी कमजोरी है ना। मैं, मैं तो जिन दलित समाज के मेरे वाल्मीकि बंधु हैं, वो तो कभी जब मुझे नहीं बोलते।
नहीं, वो नहीं बोलते, वो सामने वाली पार्टी बोलती है।
आप उनको एंगेज नहीं कर रहे हो। जो अपर कास्ट और जो ओबीसीज हैं वो अपने दलित समाज को,
नहीं नहीं, उनकी नहीं कह रहा मैं, जो जय बोलते ही नहीं है, वो कहते हैं केवल एक ही है, उसके अलावा हम किसी की नहीं जय जय बोलेंगे।
हाँ वो धोखा है, वो तो, वो तो,
वो ये मतलब ये समझिए, वो किसी की जय नहीं बोलेंगे, लेकिन वो भारत माता की भी जय नहीं बोलेंगे, लेकिन जय
लेकिन जय मीम जय मीम बोलेंगे वो, क्योंकि वो उससे हिंदुओं की हानि होती है ना, वो उनके शॉर्ट टर्म जो ऑब्जेक्टिव है उसमें पूरा हो जाता है, तो वो बोलते हैं, वो मक्कारी है।
हाँ हाँ। अब ये हाँ ये अंतिम प्रश्न है कि डॉक्टर साहब आप ये बताइए कि जैसे हमारे युवाओं में जैसे आपको इतिहास की इतनी रुचि आई, हमारे युवाओं को कैसे रुचि आए, और आप आपके आने वाले जो जो प्रोजेक्ट है, जो जो आप किताब लाने वाले हो, उनके बारे में थोड़ा सा हमें बता दीजिए।
देखो, रुचि तो तब आएगी जब स्वाभिमान होगा। आप पृथ्वीराज पर मूवी बनाओगे जिसको कि अंत में आप देखोगे कि आंखें फोड़ के हत्या कर दी, इतनी निराशाजनक मूवी कौन देखेगा? मैं इतिहास का छात्र हूं और बहुत राजपूत इतिहास से मैं मेरी जीवन के जितना मैं प्यार करता हूं, लेकिन मैं इस मूवी देखने नहीं गया क्योंकि मुझे वहां से डिप्रेस होकर नहीं लौटना था। मुझे मेरी जीत की कहानी सुनाओ। तो अनगिनत कहानी हमारे जीत की जो हमें अपने युवाओं को सुनानी चाहिए।
जुमेर का ये।
इस पुस्तक में मैंने जीत की कहानी सुनाई है, हारों को भी स्वीकार किया है। जैत्र सिंह जी भूताला के युद्ध में पराजित हुए तो मैंने लिखा है कि हाँ हम हारे थे। तो हमें एक स्वाभिमान से अपने इतिहास को अगर हम अप्रोच करेंगे तो हमारे युवाओं को स्वाभिमान होगा। उसमें सत्य की बिल्कुल बिल्कुल अनअडल्ट्रेटेड ट्रुथ, कोई गपोड़बाजी नहीं, एविडेंस और साक्ष्य पर आधारित बात करें और अपने समाज के अंदर नवचेतना का संचार हो। नए प्रोजेक्ट्स में राठौड़ों पर एक पुस्तक लिख रहा हूँ, the wrath of the Rathores और the lie called Delhi Sultanat, Delhi Sultanat नाम का झूठ, उस पर मैं एक दो पुस्तकें लिख रहा हूँ। दो वर्ष लगेंगे इसके ऊपर मेरे को शोध करने में और लेकर आने में। एक काम जो, जो समाज के लिए मैं, मैं प्रिस्क्राइब करता हूँ वो है आर्थिक कंसोलिडेशन, इकोनॉमिक कंसोलिडेशन करिए अपना, आर्थिक संगठन बनाइए अपना। उदाहरण के लिए पाँच करोड़ राजपूत पूरे भारत में समझ लिए, इनमें से पाँच लाख राजपूत यदि सौ रुपये महीने का धर्मांश दें, एक संगठन बनाए राजपूत धर्मांश कोष, कितना हुआ?
हम्म।
पाँच लाख यदि सौ रुपये दें तो पाँच करोड़ रुपए का धर्मांश आ गया आपके पास।
पाँच करोड़ रुपए हो गए हर महीने।
पाँच करोड़ रुपए से आप क्या नहीं कर सकते समाज में। कोई भी समाज का व्यक्ति, और ये सब के लिए लागू होती है, जाट, गुर्जर, यादव, कुर्मी, दलित समाज, चारण, विश्नोई, ब्राह्मण, बनिए, सब समाज पर ही लागू होती है। एक केंद्रीय सेंट्रल कॉर्पस फंड रखें अपने लिए, जो केवल केवल समाज के हित में काम आएगा। किसी समाज के व्यक्ति की असामयिक मृत्यु हो, तुरंत उसको सहायता की जाए। आप नहीं जाएंगे, वो मिशनरी जाएगा बाइबल लेकर, पंद्रह लाख रुपए देकर जाकर उसको ईसाई बनाएगा, चीनी चावल की बोरी देकर के उसको ईसाई बनाएगा।
हम्म। चीनी की बोरी देंगे।
और ये काम करने के लिए भी एक मशीनरी चाहिए, उसकी फंडिंग भी इसी पैसे से हो। वो लोग जो ये काम करेंगे, भाई आप तो अपनी दुकानदारी में लगे हो, मैं अपना अस्पताल चलाने में लगा हूं, ये करेगा कौन काम? पेड एम्प्लॉइज। तो उसके लिए आपको एक सेंट्रल कॉर्पस जेनेरिक फंडिंग चाहिए। वो धर्मांश फाउंडेशन इंडिया हिंदुओं के लिए मैंने खड़ा किया हुआ है, उस पर जाएं आप, उस पर दान, दान दें सौ रुपये महीने का। ये काम प्रत्येक समाज को करना चाहिए, हर समाज की अपनी फंडिंग होनी चाहिए, तब हम इन मलेच्छों से सुरक्षित रह पाएंगे।
धन्यवाद सर, आपका इतना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
सर की जितनी भी जानकारी है, इनकी जो एनजीओ की जानकारी है, संस्था की जानकारी है, वह मैं कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। आप वहाँ पे जाकर जितनी हो हमारे जितने भी चहेते लोग हैं वह करें और हमारे समाज को जागरूक करें और आगे बढ़ें, हमारे समाज को जिंदा करने में इनका साथ दें और हमारा साथ दें। धन्यवाद सर।
जय माता जी की, हर हर महादेव।
जय माता, हर हर महादेव।
धन्यवाद, धन्यवाद।
धन्यवाद।